चहल ने भी ओपन किया है, उसने ओपन करके नब्बे या सौ कुछ बनाया उसने।
क्या?
विकेट लेने के बाद आप ऐसे पूरा
इतनी सारी चीज़ें हुई ना लाइफ में छः साल के अंदर कि शुक्रिया अदा करने के अलावा कोई मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है कि आप प्लान तो करते हो लेकिन सूर्य के लिए आप क्या प्लान करोगे, तो सारे प्लान आपके फेल कर देगा एक ही ओवर के अंदर।
मैं बहुत फ़ैन हूँ हार्दिक पांड्या का, लेकिन मेरे को लगता है कि थोड़ा वो बंदा मिसअंडरस्टूड भी है।
तो मन सबका करता है ओवर एक्सप्रेसिव होने का, हार्दिक के जैसा बनने का, लेकिन वो बन नहीं पाता।
2023 का जो सीजन है GT का, लास्ट ओवर तो आपको बताना ही पड़ेगा कि क्या।
हाँ, आशु भाई ने बोला पंडा लास्ट बॉल खराब हो गया। माही भाई शौकीन है गाने के, उन्हें पसंद है गाने,
हाँ,
सच में फ़ोन यूज़ नहीं करते?
उन्हें जो गेम खेलना है वो आईपैड पे खेलते हैं, बड़ा स्क्रीन चाहिए उन्हें। डगआउट में हम लोग चिल्ला रहे थे मत जाओ मत जाओ मत जाओ, ठीक है, उन्होंने पीछे मुड़ के देखा भी नहीं यार। बहुत गालियां खाई हैं दीपक चार ने। दीपक चार का भी एक किस्सा है, तेरा पता क्या बोला था माही भाई ने? मैंने कहा बता, बेवकूफ़ तू नहीं है, बेवकूफ़ मैं हूँ।
शुरू से शुरू करते भाई। अब सबसे पहले तो मेरे को जो मैं आपका पढ़ रहा था तो Faridabad बल्लभगढ़ से आप हो। अब मेरे जो लाइफ में मेरे सबसे फनीएस्ट दोस्त रहे वो वहीं के रहे, Faridabad के, चुन चुन गए ना माना साढ़े। <laughs> उनके साथ इतनी फनी स्टोरी है ना, मतलब एक था जिसकी वो था, मतलब हम सत्रह अठारह साल के रहे होंगे, हम जाते थे कोचिंग, कोचिंग के बीच में आना बंद कर दिया उसने। अब हम कह रहे हैं भाई डेंगू वाला सीज़न चल रहा है, लग रहा है इसे डेंगू हो गया। <laughs> फ़ोन वोन तब इतने होते नहीं थे, कर रहे हैं उठा नहीं रहा, अच्छा भाई पता नहीं क्या होगा। छः दिन सात दिन पंद्रह दिन हो गए, मैं लगा भाई गया है तो डेंगू से ही नहीं बच पाया। एक पहले मर भी जाते थे लोग डेंगू से, मैंने ये नहीं बचा भाई लग रहा है।
हाँ हाँ ऑब्वियसली।
पंद्रह दिन बाद देख रहे हैं उतना ही हेल्दी वापस आ रहा है। ये मतलब इसको डेंगू तो नहीं हुआ भाई, कहाँ था तू ये बता, तू पंद्रह दिन था कहाँ? मेरे पापा ने मेरा ब्याह फिक्स कर दिया। <laughs> वो सत्रह अठारह साल का, मतलब अठारह का होते ही उसके पापा ने भाई उसका कर दिया वो। तो हमने कहा शादी हो गई, मतलब अभी सब ब्याह हुआ है बस, यूँ समझ ले फिक्स होगा। और भाई अब अब लड़कों का तो सबसे पहले जानने का क्या है कि दिखा बीवी तो दिखा कौन है भाई किससे, मैं दिखाऊंगा तुम साढ़े मजाक उड़ाओगे।
<laughs> बहुत दिखा कौन है।
<laughs> उसने भाई हमें उसका नाम तक नहीं बताया, बिल्कुल कैरेक्टर आदमी एकदम।
सही सही आदमी ऐसे ही होते हैं, और क्या, कौन बताता है बाजारी में नाम साले, फिर खींच खींच के मार दोगे तुम उसे।
उसने नाम नहीं बताया, कह रहा तुम साढ़े फेसबुक पे ढूंढ लोगे।
<laughs> नहीं, यही यही लाइफ है यार वहाँ पे। बहुत मज़े लिए हैं, तीस साल वहीं इसी सब चीज़ों में रहे हैं, कहाँ कर रहा हो कहाँ जा रहा हो।
कहाँ जा रहा हो?
आ, तो बेसिकली यही है। अभी भी बोलूँगा अगर पहली लैंग्वेज तो यही है। अभी मैं, राहुल तेवतिया, कुछ पुराने दोस्त हैं जो अगर अब अगर हमें बात करते हुए देखेगा तो जैसे तुम लोग पुरानी वीडियोस अपनी बनाते थे यूट्यूब जो करते थे तुम लोग, वो सेम वही वही लैंग्वेज में बात करते हैं हम लोग कि क्या होगा घर में सब ठीक है ना है, क्या चल रहा है क्या ना चल रहा है।
हाँ वो भी तो वहीं से है। हाँ।
इनफैक्ट अभी भी आते हुए मैं दो तीन मेरे दोस्त थे Faridabad के जो मेरा सारा देखते हैं, उनसे बात करते हैं तो सेम लैंग्वेज में।
तो उस सर्कल से आप कैसे निकल गए?
नहीं निकला तो नहीं हूँ, सर्कल तो अभी भी साथ में ही है सारा का सारा।
पर 18 साल में आपका ब्याह क्यों नहीं फिक्स हुआ? <laughs>
ये हमारे यहाँ ना ये बेसिकली जाट गुजरों वाली साइड ज़्यादा है। अब बामणों वामणों में तो फिर भी है कि थोड़ा सा कि यार हाँ चल कर ले एक बार क्रॉस, नौकरी नौकरी कर ले कोई, तभी तो पहले कुछ पहले ये होता है कि नौकरी करके थोड़ा घर वालों को कमाओ, जब घर वाले हाँ भाई ठीक है कि अब कमा रहा है, थोड़ा बहुत कर रहा है, साल डेढ़ साल नौकरी के हो गए, अब तो ब्याह कर ले, अब तो अपनी बीवी कमा, ठीक है। तो वो वाली सीन रहती है हमारे यहाँ। नहीं अभी जाट गुजरों में जो उस टाइम पे था, अभी तो धीरे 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 चीज़ें बेटर हो रही हैं।
हाँ थोड़ा आगे एक एक दो दो साल आगे बढ़ता जा रहा है।
हाँ मैंने, हमारे यार दोस्त ऐसे भी हैं जो बड़े भाई की शादी हुई है और उसका छोटा भाई अभी कितना चौदह साल का है और उसका रोका कर दिया हाथ में, दो बहनें दो भाई।
हम्म।
अब उसका क्या होगा, उसे कुछ कहते हैं, मैं भूल गया यार, उसे क्या कहते हैं, गौना।
गौना?
अब गौना कर दिया, अब कह रहे कि भाई जब अठारह का होगा ना, जब लड़की अठारह की होगी तब लेने आ जाना,
हाँ उसका भी सेम
हाँ।
शादी हो गई है।
यही हुआ, वो तीन साल फिर पढ़ा हमारे साथ और फिर शादी की शॉपिंग करने गया हमारे साथ। इतना फनी किस्सा है, अपनी शादी के लिए शॉपिंग करने गया वो, यही मॉल ऑफ इंडिया में हमें ले गया, या नहीं तब वो था जीआईपी था तब,
हाँ
हम्म।
जीआईपी में ले गया और ये मान्यवर टाइप शोरूम में, और उससे गया और शर्मा रहा है, मतलब इतने शर्मीले होते हैं ना कि सेल्स गर्ल से बात नहीं करेगा, इससे क्या महंगे से महंगे लत्ता दिखा दे कोई <laughs> तो वो दिखा रही है कि ये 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 हल्का दिखा रही है, इससे भारी से भारी दिखाए, <laughs> तो वो कह रही कि सर इससे भारी वाला तो फिर ग्रूम का ही हो जाएगा। <laughs> तो हमने कहा ग्रू, ग्रूम ही है ये।
बोलो ही तो हूँ।
<laughs> तो उसकी भी हंसी छूट गई कि मैं दाढ़ी मूछ आई नहीं इसके, ये ग्रूम है अभी से। तो वो उससे गुस्सा हो गया, कह रहा है हाँ सुन लंगा यू मेरा मजाक उड़ा रही है, चल यहाँ सू।
<laughs> हाँ ये तो ईगो है भाई, ये तो है। तो बस यही था मेरा तो वहाँ से निकलने का सीन। क्रिकेट खेलना बहुत जल्दी शुरू कर दिया था यार, ये जो क्लब क्रिकेट होती थी वहाँ पे, ये संडे वनडे वाली जो होती थी, तो बस तो खेलना शुरू किया। फिर अकेडमी, किसी ने बोला अकेडमी खेल लो, कि जब खेल ही रहे हो तो अकेडमी, अकेडमी के उस टाइम पे ये होता था, ये नहीं पता था कि साला महीने का पैसा लगता है अकेडमी का, हमें लगता है जैसे यहाँ खेल रहे हैं वैसे खेल लेंगे।
<laughs>
तो बस वहाँ से फिर अकेडमी खेलनी शुरू करी, कर कुरा के चार चीज़ें, फिर मैचेस खेलने शुरू कर दिए थे संडे संडे वाले, जो बाहर जाके क्लब्स में होते हैं, पैसे देते थे वो पर मैच के, तो वहाँ जाना शुरू मिलता होगा उस टाइम पे कितना, दो सौ ढाई सौ रुपये और कितना पर मैच,
कितने मिलते थे पर मैच?
ये तो तब आप छोटे बच्चे ही हो गए ना।
वो भी वो भी मिला तो मिला। हाँ ये मैं उस टाइम की बात बता रहा हूँ, मतलब छोटे थे, कितना तेरह चौदह साल के होंगे उस टाइम पे। और ये दो सौ ढाई सौ खेलने के नहीं मिलते थे, फील्डिंग करने के मिलते थे एक्चुअली। <laughs> जो वो दूसरे बड़े बड़े होते थे कि हाँ भाई अब संडे वाला मैच होता है कॉर्पोरेट वाला मैच खेला उन्होंने, फिर अपनी पार्टी शुरू कर दी, बैटिंग करके आया चार बंदे, पार्टी शुरू कर दी लाला ने, और उसके बाद चार बंदे उन्हें चाहिए जो फील्डिंग करें उनकी जगह, तो हम वो रिप्लेसमेंट होते थे कि हाँ भाई चलो तुम फील्डिंग करो तो मैं दो सौ रुपये देंगे, सौ रुपये देंगे, उस तरीके से। तो ठीक है, हमें मज़ा आता था फील्डिंग करने में, सारी चीज़ें कि हाँ खेलने को मिल रहा है वही बहुत है, पढ़ाई करने को नहीं मिल रही ना, तो खेलने को चले गए, चार चीज़ें कर ली, कल को कैच पकड़ ली, रन आउट कर दिया, पेपर में नाम आ गया, उसी में खुश हो।
हम्म।
पर इस इंडिया बैटर वाली कंट्री में आपने बॉलर बनना क्यों चूज़ किया?
नहीं यार ऐसा मुझे पता ही नहीं चला। मैं टेनिस बॉल से दोनों ही चीज़ें करते थे हम लोग, कोई भी हार्डली कोई ऐसा बंदा होगा जो एक चीज़ करता और स्पेशली बैटिंग तो सबसे पहले।
हाँ सभी करते
तो जब टेनिस बॉल से खेलते थे जब तो दोनों ही चीज़ें करते थे, बैटिंग बॉलिंग। फिर बॉलिंग थोड़ी सी ज़्यादा ठीक थी, तो वो जब अकेडमी वकेडमी जाना शुरू किया तो ये होता था कि यार सर को इम्प्रेस करना है, तो बॉल डालनी शुरू कर दी। अपने एज ग्रुप के हिसाब से थोड़े तेज़ होते थे, थोड़ा कंट्रोल ठीक था, तो वो फिर बस रमती चली गई फिर वो चीज़ इकट्ठी। ऐसा कुछ था नहीं कि स्पेसिफिकली बॉलर ही बनना है, चीज़ें मिलती हुई चली गई तो ठीक है। नाइनटीन वाइनटीन तक मैंने बैटिंग करी है, ऐसा नहीं कि नहीं करी है, मैंने हरियाणा के लिए ओपन भी करी हुई है, एक नंबर भी खेला हूँ, रन भी बनाए।
हरियाणा के लिए सबने ओपन किया हुआ है, हर्षल पटेल ने भी ओपन किया हुआ है हरियाणा के लिए, वो तो अच्छा भी किया हुआ पुराना।
ये क्या?
हर्षल ने बैटिंग भी अच्छी करी, हर्षल ने टी ट्वेंटी में बहुत अच्छा किया हरियाणा के लिए। इनफैक्ट एक टाइम पे तो मेरे को लग रहा है कि टॉप फाइव में था वो लीडिंग रन स्कोरर में।
हाँ, What's what's your excuse Yuzvendra Chahal?
ओह हाँ, वो तो allrounder में काउंट। <laughs>
<laughs> आपकी ओपन कहाँ रह गई?
चहल ने भी ओपन किया है, हाँ चहल ने भी ओपन, नहीं नहीं चहल ने भी ओपन किया।
क्या ये तो बताया नहीं उन्होंने कभी।
पूछो चहल से, जब राजस्थान जाओगे तो पूछना, चहल ने भी ओपन करी है। चहल ट्वेंटी टू में या ट्वेंटी थ्री में उसने ओपन करी थी, मुझे याद नहीं है, लेकिन उसने ओपन करके नब्बे या सौ कुछ बनाया उसने।
क्या बात है यार।
चहल भी अच्छी बैटिंग करता था,
हाँ अभी भी मतलब नेट्स में तो पूरा
हाँ बैटिंग करता है वो, अपनी मियाद के हिसाब से ठीक करता
<laughs> सही है यार।
यार फिर तो उनका क्लेम सही है कि मुझे ग्यारह पे क्यों खिला रहे हो।
है ना।
हाँ उनका मतलब
है तो मतलब इस लेवल पे तो ग्यारह ही ठीक है।
<laughs> अब हम थोड़ा इस पे आते हैं जो अभी आपका जो सबसे ज़्यादा ऑडियंस को सब याद है कि जो जीटी के साथ आपका टेन्योर शुरू हुआ, तो सबसे पहले तो आप वहाँ पे आए एज ए net bowler.
हम्म
वो अपने आप में क्या स्टोरी है, दो साल आप खेले नहीं and then you got selected as a net bowler. वो किसने पिक किया आपको? आशीष नेहरा सर ने?
हाँ मतलब ये तो पिक तो आपस में बात तो पहले से थी, ऐसा तो नहीं था कि आशू भाई और मैं हम सी एस के में साथ खेले हैं।
हम्म।
उससे पहले भी भाई आशू भाई के साथ बात तो होती रहती थी कि कब क्या चल रहा है बॉलिंग में, क्या नहीं चल रहा। तो आ, ये चीज़ तो शुरू हुई थी उन्नीस से। जब मैं उन्नीस में सी एस के के लिए खेला तो मेरे को चौथा स्ट्रेस फ्रैक्चर हुआ था उस टाइम पे बैक में। तो बैक का स्ट्रेस फ्रैक्चर थोड़ा सा लंबा चलता है और बैक टू बैक हो जाए ना तो और थोड़ा सा लंबा खिंच जाता है। तो एक मैच खेला, फिर स्ट्रेस फ्रैक्चर हुआ तो हमने डिसाइड किया सर्जरी कराते हैं। सर्जरी के बाद थोड़ा सा मुश्किल होता है comeback करना बैक की। Then बीस में मैं दिल्ली के लिए खेला, उसमें भी एक ही मैच खेला, पहला गेम खेला था। पहला गेम खेलने का मतलब है कि आपकी रिदम ठीक चल रही है, उसके बाद आप अच्छा नहीं करते हो, then yes आपके पास रिसोर्सेज हैं सारे के सारे, तो फ्रेंचाइजी को भी लगता है कि यार आपके पास जो बेस्ट ऑप्शन है वो खिलाओ। अगर किसी का दिन अच्छा नहीं चल रहा है तो उसे बाद में आप ट्राई कर सकते हो। तो फेयर इनफ, उस चीज़ का इशू नहीं था मेरे को। तो मैं वहाँ से दो मैच दो साल में दो गेम खेला, फिर दो मैं अनसोल्ड रहा। तो मैं अपने आप से जनरली ये नॉर्मली बंदा सोचता है कि अब कितना और खेलना है या क्या प्लान है या क्या नहीं है। तो मेरे को ये था कि क्रिकेट तो खेलना है अभी, ऐसा नहीं है कि तुम्हारी इतनी एज हो गई है कि क्रिकेट आप छोड़ दो या घर बैठ जाओ ऐसा कुछ करके। तो मेरे को लगा यार चार पाँच साल तो क्रिकेट खेलना है अभी, बॉडी ठीक चल रही है, बॉलिंग चल रही है, सुबह अपना वही पाँच बजे छः बजे वाला शेड्यूल चल रहा है, रनिंग वनिंग सब कुछ हो रही है, अच्छी प्रैक्टिस भी सात दिन में से छः दिन चल रही है, तो ऐसा नहीं है कि रिकवरी नहीं हो रही, अच्छी रिकवरी हो रही है। तो मैंने कहा ठीक है, जो भी खेलने को लगेगा करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब अनसोल्ड गया बाईस में, तो मेरे को ये था कि यार अब क्या डिसाइड करना है, घर बैठना है या कहीं और जाके खेलना है। भाई कहीं और जाके इन द सेंस कि जैसे इंग्लैंड में मैचेस होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, इधर उधर खेलना है। तो मुझे था कि यार बाहर नहीं जाना, देखते हैं एक बार जो भी होगा सीन, इन केस अगर कोई इंजर्ड इंजर्ड होता है तो अपना ही प्रैक्टिस करते हैं, देख लेंगे जो भी होगा। तो उस टाइम पे संदीप राजू हैं जो वीडियो एनालिस्ट हैं, परफॉर्मेंस एनालिस्ट हैं, जो गुजरात टाइटंस के, और आरसीबी के लिए भी रहे हैं और आठ से नौ साल उन्होंने हरियाणा के लिए काम किया है। तो वो मेरे लिए एक, एक बड़े भाई की तरह ही हैं, तो उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया है मेरे को। तो उनका फ़ोन आया मेरे पास कि ऐसे ऐसे बात है, तू विजय हज़ारे खेला था, मुश्ताक अली खेला था? मैंने कहा हाँ मुश्ताक अली खेला और मैंने अच्छा भी किया। कह रहे वीडियोस भेज मेरे को, तो मैंने उन्हें वीडियोस भेजी। आशु भाई ने देखी होंगी वीडियोस, कह रहे यार पंडित का तो पता ही नहीं था कि ये खेल रहा है, मुझे तो लगा कि सर्जरी के बाद शायद नहीं खेल रहा है। तो क्योंकि GT बहुत जल्दी बनी थी, GT को
हाँ।
हम्म हम्म।
इतना टाइम नहीं मिला था कि आप प्लेयर्स देखो या चार चीज़ें करो, तो मैनेजमेंट ही उनकी कैसे कैसे बनी है।
तभी टीम अनाउंस हुई और फिर ये ऑप्शन आ गए।
एग्जैक्टली। तो फिर आशु भाई ने बोला कि पंडित तू एक काम कर आ जा, ठीक है, और ये सोच के मत आइयो कि तू वापस जाएगा, तू पूरे आ, पूरे सीज़न टीम के साथ रहेगा। तो वो मेरे ऊपर था, उन्होंने क्लियर छोड़ दिया था कि अब तेरे ऊपर है, तुझे आना है तो आ जा, लेकिन आ गया तो वापस नहीं जाएगा, बस ये मेरी ये मेरी चॉइस है। तो फिर डिसाइडेड था कि ठीक है जाना ही है, कोई ऐसा कोई सीन ही नहीं है, जब खेलना है तो सब कुछ करना है। लेकिन इतना ज़्यादा मैंने नहीं सोचा था कि you know कि एक स्टोरी बन जाएगी या हा हुआ बन जाएगा। जब मैं वहाँ पहुँचा, पहुँचने के बाद होली की पिक्चर्स बाहर आई और जैसे वो एक एक चीज़ क्रिएट हो गई, एक ऐसा इकोसिस्टम क्रिएट हो गया जिसमें उस चीज़ को कोई पॉजिटिव नहीं बता रहा था, वो सारे के सारे नेगेटिव ही बता रहे थे।
हम्म।
तो मुझे लगा यार क्रिकेट खेलने के लिए जो भी कुछ करना है वो तो करना ही है यार, इसमें तो कुछ है ही नहीं कि ये नहीं करना है वो नहीं करना है। आ, सारे के सारे सोशल ये जो इंस्टाग्राम के पेजेस हैं, अब चलो मैं बहुत कम फिर भी देखता हूँ, लेकिन you know कि फैमिली में तो और सारे लोग देख ही रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लोग बोलते हैं कि इम्पैक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन इम्पैक्ट पड़ता है, बहुत अच्छा खासा इम्पैक्ट पड़ता है, ऐसा नहीं कि नहीं पड़ता। तो तब भी मैंने बोला आशु भाई को, मैंने कहा आशु भाई मुझे लग रहा है कि एक बार कल्टी ले लेनी चाहिए, देखो बताओ क्या बोलते हो। कहते पंडित आए अपनी मर्जी से तो जाएगा, मेरी मर्जी से देख ले अब। तो फिर बॉलिंग अच्छी हो रही थी, सारी चीज़ें थी, तो इस तरीके से उसमें घुसा net bowler में। फिर माइंडसेट में ये था कि सब इकट्ठा खेल रहे हैं, महाराष्ट्र में गेम थे, मुंबई में, और सारी टीमें इकट्ठी प्रैक्टिस करती थी, और दिमाग में था कि कैसे भी करके अंदर घुसना है। सब एक दूसरे को देख रहे थे, सबको मालूम है कि ऐसा तो नहीं है कि कोई मेरे को जानता नहीं है। तो संजय भाई मिलते थे या कोई भी था बेसिकली दूसरी टीम के जो कोचेस थे, तो वो यही बोलते थे यार सब कुछ अच्छा हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरे को लगता था कि अगर इंजर्ड तो होते हैं प्लेयर्स, कि कोई भी इंजर्ड हुआ आप सबके सामने प्रैक्टिस कर रहे हो, एक बार सीन एक बार सीन में घुसने की देर है ना,
हाँ बिल्कुल। हाँ।
हम्म।
बाद में क्या होता है क्या नहीं होता है वो हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन साला सीन में घुसने के लिए कहीं तो पैर मारना पड़ेगा। तो बस वहाँ से ये इस सोच के साथ घुस गया था। फिर इंजर्ड भी हुए लोग हमारी टीम में भी, तो मैं पहला ही था बंदा जो अंदर जाने वाला था, मैं अंदर आया भी। जब सांगवान इंजर्ड हुआ तो मेरे पेपर साइन हो गए। तो ये तो शायद किसी को पता भी नहीं है कि मुझे कहीं ना कहीं पता था कि मैं अनकैप्ड प्लेयर को रिप्लेस नहीं कर सकता हूँ। सांगवान अनकैप्ड प्लेयर है, मैं कैप प्लेयर था, और मेरे पे ये रूल है।
ये रूल है बेसिकली।
हाँ, तो सारे पेपर साइन हो गए, सब कुछ हो गया।
बीसीसीआई के पास पेपर चले गए कि हाँ भाई इन्होंने मोहित को ले लिया टीम ऐसे करके। लास्ट टाइम पे ये हुआ कि ये अनकैप प्लेयर को रिप्लेस नहीं कर सकता, तो वहाँ से हो गया। लेकिन ऑलमोस्ट ये एक सिनारियो था जो क्रिएट हुआ था। उसके बाद तो फिर नेक्स्ट ईयर था तो सारी चीज़ें क्लियर ही थी कि हाँ भाई ठीक है। लेकिन उसमें भी ये था कि अगर आप खेलोगे तो ही आपको फ्रेंचाइजी लेगी, अदरवाइज अगर आप घर बैठे हो तो फ्रेंचाइजी नहीं लेगी। तो मेरे को लगा कि यार ये तो नॉर्मल सी कहानी है, खेलना तो पड़ेगा, क्रिकेट खेलने के लिए प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी, बिना प्रैक्टिस करे आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये इक्वेशन
और नेक्स्ट ईयर तो फिर आपने जो comeback किया है,
वो भी भाई वो ठीक है, वो तो एक रिजल्ट वापस है आपके हाथ में नहीं है, लेकिन
नहीं ये वो तो आपका बेस्ट सीज़न था, वो तो आपका ट्वेंटी सेवन विकेट्स,
हाँ मेरा बेस्ट सीज़न है। मेरे इससे पहले चौबीस थी, चौदह में जो पर्पल कैप था, ये ट्वेंटी सेवन। लेकिन जो सिनारियोज क्रिएट हुए ना वो बहुत कमाल के थे। मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस तरीके से सीज़न जा सकता है कि जैसे शमी से मैंने, शमी पर्पल कैप था, शमी की अट्ठाईस थी, राशिद की भी सत्ताईस थी।
हम्म।
हाँ टॉप थ्री जीटी के थे।
हाँ, तो शमी ने मेरे से चौबीस या पच्चीस ओवर फालतू डाले जो मेरे को बाद में पता चला। तो मतलब दिस इज़ समथिंग जो एक आप सोच ही नहीं सकते कि ऐसा सीज़न भी कभी कभार जा सकता है। जैसे शमी का वर्ल्ड कप गया, इट्स लाइक दिस के ऐसे ऐसी चीज़ें होती हैं आपके साथ। तो उसी का फल है, मुझे लगता है बिना सोचे समझे मेहनत करने के बाद भी कुछ ना कुछ तो मिलता ही है।
भैया आपने लिटरली प्रूव किया कि वो कहते हैं ना बचपन में कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। आपके लेवल का एक प्लेयर जो एक तरह स्टैचर जो इंडिया खेला हुआ है उसको फिर भी उसको लगा कि मैं net bowler जा सकता हूँ और मैं करूँगा। You literally proved and respect है भैया आपके लिए कि आपने वो चूज़ किया।
थैंक यू ब्रदर. लेकिन क्रिकेट से बड़ी किसी की ईगो नहीं हो सकती। क्रिकेट ने खड़ा किया हम लोगों को, सबको सबको खड़ा किया। आज अगर मैं किसी भी तरीके से फाइनेंशियली स्टेबल हूँ या मैं परिवार को चला रहा हूँ तो वो सिर्फ क्रिकेट की वजह से। उसमें भी अगर ईगो दिखा दूंगा तो फिर तो नीचे लगने वाली कहानी है, फिर फिर आप देसी भी नहीं बचोगे। और हम देसियों की यही कहानी है कि लगे रहो, कोई दिक्कत नहीं, देख लेंगे आगे जो होगा देखी जाएगी।
इस सीज़न आपने लेकिन एक चीज़ शुरू करी थी, विकेट लेने के बाद आप ऐसे पूरा, सो ये सेलिब्रेशन था आपका
वो पिछले सीज़न भी था।
हाँ इसी वाले सीज़न की बात करूँ, जो comeback सीज़न हुआ आपका
हर विकेट के बाद।
हाँ,
उसमें।
हाँ हाँ मतलब हर विकेट के बाद करते थे आप ऑलमोस्ट।
तो वही है यार, ये हाँ इतनी सारी चीज़ें हुई ना लाइफ में छः साल के अंदर कि आ, मैं इतना ज़्यादा बिलीवर था नहीं, लेकिन छः साल के अंदर इतनी सारी चीज़ें हुई कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि भगवान का बहुत बड़ा हाथ है इन सब चीज़ों में। आप नहीं कर सकते उन सब चीज़ों से कम बैक। पर्सनल इश्यूज़ थे, पिताजी एक्सपायर हो गए थे, कैंसर, मतलब ऑल ऑफ अ सडन सारी चीज़ें ऐसी हो रही थी जो आ, आप पकड़ ही नहीं पाते। होता ना कि एक रायता ऐसा फैलता जा रहा है कि आपके हाथ में नहीं आ रही चीज़ें। तो उसके बाद जब ये चीज़ें हुई तो इतनी अनएक्सपेक्टेड तरीके से हुई जहाँ पे मैं मेरे मतलब कहते हैं ना कि शुक्रिया अदा करने के अलावा कोई मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है। तो मैं बस ग्रेटिट्यूड है टूवर्ड्स क्रिकेट, टूवर्ड्स सिचुएशन कि हाँ टूवर्ड्स मेरे जो कलीग्स हैं, यार दोस्त हैं जिन्होंने सपोर्ट किया मुझे, या फिर ये बोल दूँ कि भाई ठीक है पिताजी बैठे हैं ऊपर तो उनकी तरफ बोल दिया कि हाँ भाई ठीक है बिकॉज ऑफ यू ये जो भी जो भी चीज़ें हो रही हैं। तो बस वही था और कुछ नहीं।
और जो सबसे बड़ी बॉल आपकी निकल के आई season, back of the hand slower one, मैं तो बॉल भी लेके आया हूँ।
अरे
<laughs> अगर यही थी मेरे पास, वाइट मिली नहीं मुझे।
गलत गलत बॉल लेके आया लेकिन
अरे यार
तो अगर आप थोड़ा सा भी डेमोन्स्ट्रेट भी करके दिखा दो कि एग्जैक्टली आप कैसे करते हो, और कोई भी यंग बच्चा अगर देख रहा है उससे ये सीखनी है कि back of the hand slower one कैसे डाली जाए।
यार back of the hand slow ना मेरे को मैंने ऐसा मैं यान हावी डालता था सबसे पहले, एक ऑस्ट्रेलियन और
और हमें कहते हैं साइमंड्स के साथ।
अच्छा।
साइम, हाँ उस टाइम पे तो वो डालता था बैक ऑफ द हैंड. तो उसे देख देख के मेरे को लगा कि ये डालना है। तो हम टेनिस के गेम खेलते थे। टेनिस बॉल को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है, तो हम टेनिस से इतना खेले उस टाइम पे कि मैं बैक ऑफ द हैंड उससे डाल डाल के लेदर का पक गया। तो मुझे सिर्फ एक चीज़ लगती है कि इसके लिए सबसे ज़रूरी है मसल मेमोरी। मसल मेमोरी में कोई चीज़ तभी फिट होगी जब आप रिपीटेडली उसे बार बार करोगे। तो सबसे ज़रूरी चीज़ प्रैक्टिस है। रोटेशन सबको मालूम है, बस एक कंट्रोल चाहिए जो आपको कर करके ही आएगा।
रोटेशन भी बता दो आप। हाँ।
नहीं, नॉर्मली आपको शोल्डर रोटेट करना है। लास्ट तक आपको बस ये है कि बॉल थोड़ी लेट, मतलब ये है कि लेट तक पकड़ के रखनी है, ऐसा नहीं है कि आपको बहुत जल्दी छोड़नी है। तो शोल्डर रोटेट होगा, उसके बाद आपको बस रिस्ट उल्टी करके फेंकना है। ऐसे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, नॉर्मल सी चीज़ है, जैसे कटर है ऐसी बैक ऑफ द हैंड है। मतलब मुझे नहीं लगता कि कोई रॉकेट, आज सब तो फेंक रहे हैं यार, सारे फेंक रहे हैं।
अब तो काफ़ी वो हो गया कि सबको।
हाँ, बस मैटर करता है कि अब तो खैर देखो मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम है बॉलर्स के लिए, बस ये डिपेंड करता है कि आपको कब फेंकनी है और कहाँ फेंकनी है। सामने वाला स्लो मुझे नहीं लगता कि चलता है इस टाइम पे, तो आपको थोड़ा बाहर आना पड़ेगा। तो इस सीज़न भी, लास्ट सीज़न भी जो मैंने डाला है वो स्लोअर सारा बाहर डाला है, सामने बहुत कम है, मुश्किल से बीस परसेंट मैंने सामने फेंका है, क्योंकि मुझे मालूम है छक्का लगने का चांस उस पर सबसे ज़्यादा है, क्योंकि थोड़ा सा लूप हो रहा है टाइम के साथ। मेरा भी स्लोअर वाला आई लेवल पे नहीं आ रहा, आई लेवल से थोड़ा सा ऊपर आ रहा है, जिसकी वजह से थोड़ा टाइम मिल जाता है।
2023 का जो सीज़न है GT का, और 22 तो ड्रीम सीज़न है ही है, 23 भी ऑलमोस्ट ड्रीम सीज़न ही है। तो एक तो हमें थोड़ा सा फाइनल का बता दो, दो दिन फाइनल चला है वो।
अच्छा तेईस वाला <laughs> सॉरी,
हाँ तो दो दिन फाइनल चला है वो, और उसका क्या हो रहा था वो दो दिन, और लास्ट ओवर तो आपको बताना ही पड़ेगा कि क्या।
हाँ तो मतलब बहुत गंदा फाइनल था यार ये, बारिशों वाले गेम बड़े गंदे होते हैं।
<laughs>
दो दिन वेट, तीन दिन वेट, ऐसे बड़ा डाइसी सा माहौल हो जाता है ड्रेसिंग रूम में भी।
आपस के ड्रेसिंग रूम में बात हो रही थी चेन्नई और
हाँ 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 आराम, क्योंकि मैच नहीं हो रहा है तो हम लोग वहाँ बैठे हुए हैं, बात चल रही है, माही भाई से बात हो रही है, रायडू से बात हो रही है, दीपक था, सबसे बात हो रही थी। ऐसा तो है नहीं कि किसी से है, तो इंडियन प्रीमियर लीग ही ना यार, हाँ, एक दूसरे के थोड़ा ना सर फोड़ देंगे, बैठेंगे तो साथ में ही।
वही
<laughs> तो साथ में ही थे। इनफैक्ट जब अंपायर बुलाता भी था तो मुझे लग रहा है कई बार तो हम लोग साथ में ही थे, तो एक ही जैसे आशु भाई और माही भाई एक ही जगह से जाते थे, एक ही ड्रेसिंग रूम से, सी एस के वाले ड्रेसिंग रूम से जा रहे हैं या GT वाले ड्रेसिंग रूम से जा रहे हैं। तो आ, तीन चार चीज़ें हुई थी उस दिन, जो बारिश वारिश हुई है सारी की सारी, जो भसूड़ी फैली सारी की सारी, उसके बाद आ,
GT को लगा था कि डिफेंड हो जाएगा, मतलब बिलीव तो ऑफकोर्स होगा, लेकिन लगा था कि इतना मतलब डिफेंड नहीं होगा, सॉरी
नहीं हमें नहीं हमें ये पता था कि हमें छोटा गेम नहीं खेलना है। अगर छोटा गेम हुआ तो इनके लिए ईजी है, बॉल गीली होगी, ठीक है।
बहुत गिलो। हाँ
और जब आपको पता है ना कि आपको यार ऑल आउट जाना है, आपको मारना ही मारना है लास्ट गेम है, इसके बाद तो कुछ नथिंग टू लूज वाली सिचुएशन है, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। वेरिएशन थोड़े डिफिकल्ट थे, चार चीज़ें थी, कंट्रोल नहीं होता है, ऊपर से ग्राउंड गीला था, ऐसा नहीं है कि पूरा सूख चुका था या चारी चीज़ें थी, ग्राउंड भी गीला था। तो दिमाग में था कि ये लोग हार जाएंगे, लेकिन आ, ये भी था कि जैसा हमारी बॉलिंग यूनिट कर रही थी हम उसे और अच्छे से पकड़ सकते थे। लेकिन सिचुएशन ऐसी क्रिएट हुई कि साला बीच में चार पांच ओवर का जो एक गया ना, जो रायडू की बैटिंग हुई, फिर
हाँ।
शिवम दुबे।
दुबे दुबे ने भी बनाया था रन? नहीं, दुबे ने तो कुछ लास्ट में, दुबे तो मेरे साथ ही था, सामने ही था उस टाइम पे।
हम्म।
एक बंदे ने और रन बनाए थे, मेरे को याद नहीं है, मेरी थोड़ी याददाश्त हल्की है। तो उस टाइम पे लगा मुझे कि हम कंट्रोल कर सकते थे। जॉश को किसी ने मारा था, किसने मारा था, कौन था उनका, गोरा कौन था,
कौन वो है?
कौन ने भी शायद मारे थे उस दिन, मोइन भाई, मोइन भाई ने ही मारा था शायद।
मोइन अली। हाँ।
हाँ दुबे के भी बत्तीस रन इक्कीस और रहाने भाई ने आगे सत्ताईस रन मारे हैं बारह बॉलों पे।
तो उस टाइम पे ये तीन चार ओवर का पैच ऐसा था, और वो कितने ओवर का मैच हुआ था, पंद्रह सोलह,
ये हुआ था
पंद्रह सोलह ही था।
हाँ पंद्रह का हुआ था। आपने बीस ओवर किए, सी एस के ने पंद्रह ओवर।
पंद्रह ओवर का ना, हाँ। तो वो सिनारियो था जहाँ पे मुझे लगा कि हम वो पाँच छः ओवर अगर पकड़ लेते या थोड़ा सा स्लो हो जाते पेस में तो थोड़ा सा ईजी हो सकता था, कि हमारे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाता है, थोड़ा एग्जीक्यूट करना ईजी हो जाता। तो वहाँ पे उन्होंने, लेकिन नो डाउट यार उन्होंने बैटिंग बहुत अच्छी करी यार। रायडू भाई ने कमाल का एक दो छक्के मारे मुझे, एक छक्का मारा, वो बहुत ही कमाल का मारा, जो बैक फुट से एक स्लोअर पे सामने छक्का मारा था वो कवर्स बहुत ही अच्छा। तो रही लास्ट ओवर की बात, तो लास्ट ओवर में तो क्लियर था हिसाब किताब, बारह रन चाहिए थे, बारह या तेरह रन कुछ।
पहली चार पे तो लगा था कि GT जीत गई है और Mohit Sharma की जो,
हाँ, दो दो बॉलों पे दस रन बेसिकली मुझे लगता है कि पचास में से एक ही बार हारोगे आप।
हाँ मतलब बॉलर की गेम है।
हाँ हाँ, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं था, दिमाग में सिर्फ एक चीज़ चल रही थी कि यार कि जो भी करने जा रहा हूँ ना उसे क्लियर रख और कुछ नहीं सोचना, कुछ भी नहीं। मेरे को पता भी नहीं चल रहा था कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरे दिमाग में सिर्फ एक चीज़ थी कि सिर्फ उसे एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर, होगा नहीं होगा that is totally secondary है, लेकिन उसे एग्जीक्यूट करने की कोशिश कर, उसका जो प्रोसेस है उसे ध्यान रख, तूने ट्रेनिंग में ये चीज़ें बहुत बार कर चुकी हैं उसे ध्यान रख, अपनी ट्रेनिंग को याद रख और कुछ नहीं याद रखना है। तो मेरे दिमाग में सिर्फ ये चीज़ें चल रही थी और कुछ नहीं। पांचवी बॉल पे जब छक्का लगा तब भी मैं क्लियर था, लेकिन मेरे को अभी ये चीज़ फील होती है कि हाँ मैं थोड़ा सा प्रेशर में था, कहीं ना कहीं मेरे सबकॉन्शियस माइंड ने मेरी बॉडी को डोमिनेट किया। मुझे पांचवी बॉल पे बाहर जाना चाहिए था रेदर देन छक्के का ऑप्शन के लिए। सामने छक्के का ऑप्शन है, अगर मैं वाइड जाता तो वो चौके का ऑप्शन है, और लास्ट बॉल पे छक्के के लिए प्रेशर जड्डू पे होता है ना कि मेरे ऊपर। तो मुझे लगता है कि वहाँ पे आ, कई बार आपके दिमाग को ना आपका सबकॉन्शियस सबकॉन्शियस माइंड ना जो है आपकी बॉडी को डोमिनेट कर जाता है, वो नहीं होना चाहिए किसी नए प्लेयर को अगर ये चीज़ सीखनी है। प्रेशर में हमेशा अपनी जो ट्रेनिंग है जो आपने किया है उस चीज़ पे बैक करो, रेदर देन ये सोचना कि यार आपका दिमाग इस टाइम पे ये बोलने लगे कि यार जो दूसरे बोल रहे हैं ना ये चीज़ सही है, आपका जो प्लान है वो ख़राब है।
पर जब आप GT मैच हारा भी तो एक क्लिप निकल के आई थी कि हार्दिक और आप बहुत अच्छे से, मतलब आप हार्दिक बहुत हंस के भी बात कर रहे थे आपसे और मतलब चीयर अप ही कर रहे थे शायद। तो how was the conversation after the match?
यार ऐसा तो कुछ बात नहीं हुई थी, मैं बहुत डिसअपॉइंटेड था। मैं मिला भी, I was almost in tears कि मैं भाग के ड्रेसिंग रूम ही गया सारी चीज़ें कर कुरा के, और सिर्फ यही कोस रहा था क्योंकि करने के बाद तुरंत बाद मुझे रियलाइज़ हो गया था कि मैंने क्या किया, कि ये चीज़ ऐसे नहीं होनी चाहिए थी। तो आ गए थे, आशू भाई थे, सब थे साथ में। इनफैक्ट माही भाई से भी बात हुई उस टाइम पे, तो माही भाई ने बोला कि यार इससे अच्छी चीज़ें नहीं हो सकती। आप एक you know कि अगर मेरे नज़रिए से भी देखोगे तो मुझे लगता है कि ये एंटरटेनमेंट बिजनेस है, इससे अच्छा एंटरटेनमेंट, इससे अच्छा लाइव स्पोर्ट्स नहीं देख सकते आप ना। फाइनल पूरा सीज़न कैसा भी गया हो, लेकिन फाइनल तीन दिन का फाइनल, तीन दिन के फाइनल के बाद आपका last ball finish, last ball finish भी कैसा कि दो बॉलों पे दस रन। सो ओवरऑल हमने एक अच्छा काम किया, ओवरऑल हमने एक अच्छा पैकेज दिया। यस, इंडिविजुअली आप कहीं ना कहीं ये सोचोगे कि आपका दिन अच्छा नहीं रहा, लेकिन फिर आप ये देखोगे पीछे पूरा सीज़न बहुत अच्छा गया है। तो I had a fairy tale season, मुझे उसका प्राउड है बिल्कुल, नो डाउट कि चीज़ें सीखने के लिए तो ज़िंदगी भर चलती रहेंगी। और उन दो बॉलों ने बहुत कुछ सिखाया। शायद हो सकता है कि आगे वापस से सिचुएशन सेम आए, हो सकता है कि वापस से दस रन लग जाएं, you never know. लेकिन जो इन बिटवीन प्रोसेस है वो सेम ही है, तो वो अभी भी चल रहा है।
नेहरा भाई से फिर अभी आपकी क्या बात हुई मैच के बाद? कोई कौन सी कोई बात आपको याद हुई हो?
हाँ, आशु भाई ने बोला पंडा लास्ट बॉल ख़राब हो गया। मैंने कहा हाँ बिल्कुल ख़राब हो गया। तो वो वाली कहानी थी और कुछ नहीं। आशुबा आशुबा ने शुरू से लेके एंड तक हमेशा सपोर्ट ही किया है, हमेशा उन्होंने। और वो उनका आ, बताने का तरीका ना थोड़ा सिंपल है, वो क्लियर कहते हैं कि यार मार खानी है, कुछ भी करना है, जिगरे से खा जाओ ना यार, ये गुदों की तरह मार मत खाओ कि आप वहाँ जाके आपके हाथ पैर नहीं कांपने चाहिए, वहाँ जाके सामने वाले को लगना चाहिए कि आप प्रिपेयर हो अपने काम को लेके। ये नहीं लगना चाहिए कि आप you know कि एग्ज़ाम देने आए हो लेकिन आपने पढ़ाई नहीं करी है। तो कहते खाओ मार, यॉर्कर डालनी आती है ना, तेज़ भाग के यॉर्कर डालनी है, स्लो भाग के यॉर्कर नहीं डालनी। अगर आप डेढ़ सौ डाल सकते हो तो तेज़ भाग के डेढ़ सौ फेंकनी है रेदर देन वॉक करके आके। तो उनका सिंपल इक्वेशन है। तो वो अभी भी उस दिन भी उन्होंने यही बोला, पंडित बहुत अच्छा रहा सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं है, जो अच्छी चीज़ें हुई हैं उन्हें याद करना है, बेकार चीज़ें ठीक है निकल गई, कोई बात
अब मैं एक अच्छे स्पेल पे आता हूँ। उसी सीज़न पे आपने मुंबई इंडियंस के सामने पंजा खोला था। अब उस स्पेल का बता दो, मेरे ख्याल से मेरे पास यहाँ स्टैट भी है, 2.2, 10 रन 5 विकेटें हैं।
नहीं। यार बहुत प्रेशर था उस मैच में, क्योंकि एक तो ये उसका मैच था जो ये नॉक प्ले ऑफ का मैच था, है ना।
प्लेऑफ का मैच था ये।
तो और उससे पहले ना सूर्या और तिलक ऐसी बैटिंग कर रहे थे ना,
इस मैच में भी, हाँ इसी मैच में,
तो मैं आया हूँ दस ओवर के बाद शायद,
हाँ
मोस्टली आप दस के बाद ही आते हो सारे मैच।
हाँ उस सीज़न में दस के बाद ही आ रहा था।
हाँ
तो उससे पहले एक दो आउट हो चुके थे, दो या तीन आउट हो चुके थे, और सूर्या और तिलक बैटिंग करने आए थे। और सूर्या और तिलक ने एक बार कोई दिखा दिया था कि तुम 240 भले ही बना के बैठे हो या 230 कितने बनाए थे हमने, है ना, तो भले हाँ कितने बना के बैठे हो, हम दो ओवर पहले जीत जाएंगे।
हाँ इतने ही थे, 230
बहुत कमाल की बैटिंग कर रहा था। और उस मैच से पहले भाई देखो वो सेम चीज़ है कि आप प्लान तो करते हो, लेकिन सूर्या के लिए आप क्या प्लान करोगे, कुछ नहीं प्लान कर सकते हो, सारे प्लान आपके फेल कर देगा एक ही ओवर के अंदर कि आप जो प्लान करके आए हो कर लो। तो जनरली हमारी मीटिंग हुई थी, क्या करना है क्या करना है क्या करना है। मैंने कहा भाई देखो हमें कुछ नहीं करना, उसे सोचने दो, चुपचाप जाके अपना काम करो, छः पे छः छक्के खाने तो वैसे भी मार देगा, कोई दिक्कत नहीं है। जिस जैसी फॉर्म में था यार वो, जैसी वो बैटिंग कर रहा है अभी world number one T twenty batsman.
था, हाँ बिल्कुल।
तो दिमाग में सिंपल था, मैंने पहला बॉल डाला जस्ट शॉट उसे, मैं डालना नहीं चाहता था उसे जस्ट शॉट, उसने मेरे को नब्बे मीटर का छक्का मारा है मिड विकेट पे, ठीक है। मेरे दिमाग में वापस आते हुए सेम चीज़ थी कि तू एक कदम पीछे हो गया, तेरे को एक कदम आगे डालना है, तेरे को एक छः बॉलें वहाँ डालनी है जो टॉप ऑफ ऑफ होता है टेस्ट मैच की लेंथ पे, और कुछ नहीं, वहाँ से छः छक्के खा जा, कोई दिक्कत नहीं है। वो बैठे वो गिरे वो जो कर रहे हैं वो करेगा। मेरे दिमाग में क्लियर था और मैं ये चीज़ आशु भाई को बोल के आया था, हो सकता है छः पे छः छक्के खा जाऊँ मैं, याद रखना, मैं नहीं करूँगा कुछ भी, आगे देखता हूँ सूर्या क्या करता है। दूसरी ही बॉल सूर्या ने खुद से पैडल मारने गया, length ball exactly top of off डंडे पे लगी, और वही चीज़ वही चीज़ मैं पीछे देख के मैंने बोला भी उस बॉल के बाद जब हम सेलिब्रेशन सेलिब्रेशन कर रहे थे तब भी मैंने वही चीज़ बोली थी, मैंने कहा बच गए। मैंने ये नहीं बोला कि कुछ सक्सेस हमारा प्लान कुछ ऐसा कुछ सक्सेसफुल हो गया कुछ हो गया, मैंने कहा बच गए, इसका आउट होना बहुत ज़रूरी था। और उसके बाद तो फिर आ, तिलक आ, मुझे लगता है फिर पता ही नहीं चला यार,
हाँ फिर तो आउट ही होता है, लेकिन सूर्य कुमार था उस दिन कि वो तो मार रहे थे रन, सिक्सटी वन रन है।
फिर फिर नहीं पता चला। फिर एक ये कहते हैं ना कि आपका दिन बहुत अच्छा एक दिन होता है आपका भी बीइंग अ बॉलर, तो अब जैसे बहुत सारे प्लेयर्स हैं जिन्होंने दस बारह बॉलों में पाँच पाँच आउट किए हैं, आकाश ने भी किया, तो मुझे लगता है कि हाँ वो दिन कहीं ना कहीं मेरा था।
नहीं रेयर फीट है सर ये, अगर आप ऐसे बोल रहे हो कि नॉर्मल है।
जब लकी रहूँ मैं, इससे अलावा कुछ नहीं मेरे भाई। बीइंग अ बॉलर आज के टाइम में आप ऐसे निकल जाओ खोपचे से, ठीक है,
ये सभी सभी बोलते हैं। मोहित में संदीप शर्मा से बात होती है, वो भी संदीप भी अभी लकी रहा हूँ मैं, लकी रहा हूँ, ये हम्बलनेस है।
बा मुझे नहीं पता, लेकिन सैंडी मैं हम लोग सब बहुत अच्छे दोस्त हैं और मैं तो मानता हूँ इस चीज़ को, इसमें कोई ईगो या कोई प्राइड रखने की ज़रूरत नहीं है कि ठीक है आपका अच्छा, आप मेहनत कर रहे हो इन्हीं चीज़ों के लिए यार, आपका नो डाउट कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ पंद्रह परसेंट सक्सेस आती है, ठीक है, eighty five percent being a bowler failure है आपकी लाइफ में, और उस फेलियर के बाद आप पंद्रह परसेंट को अगर सर पे बिठा लोगे ना तो फिर वो पचासी परसेंट आपको जीने नहीं देगी। तो मुझे लगता है कि थोड़ा हम्बल रहना ज़रूरी है इन चीज़ों में।
अभी GT की हम बात कर ही रहे हैं तो हार्दिक पांड्या की कैप्टनसी में आप खेले। मुझे ऐसा, मैं बहुत फ़ैन हूँ हार्दिक पांड्या का, लेकिन मेरे को लगता है कि थोड़ा वो बंदा मिसअंडरस्टूड भी है। तो आप तो खेले हैं उनके अंडर, आपसे बेटर उनको कौन जानता होगा?
अब देखिए यार, ये जो ये जो कॉन्सेप्ट है ना मिसअंडरस्टूड वाला, ये कॉन्सेप्ट ना हर इंडिविजुअल का अलग है, है ना। अब बहुत सारे लोग हैं, जैसे मैंने बोला कि अब मुझे अगर हम्बल रहना पसंद है तो ज़रूरी थोड़ी है सबको हम्बल रहना पसंद है, है ना। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ओवर एक्सप्रेसिव हैं, तो कई बार आप किसी के जो बंदा खुल के आता है ना, वो हमारे यहाँ पे कम्युनिटी में ना एक्सेप्ट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो क्योंकि हम लोग वैसे नहीं हैं।
एग्जैक्टली, हाँ।
आज आज अगर मैं परफेक्ट एग्जांपल दूँ तो जैसे बारिश हो रही होती है ना, तो अगर हाई राइज में हम लोग रहते हैं, बारिश हो रही है तो ऊपर हम बालकनी में खड़े हैं, नीचे हमने देख लिया कि एक बंदा अपनी फैमिली के साथ ना बारिश में नहा रहा है, बंदा बंदा अकेला यार दोस्तों के साथ नहा रहा है, दो बंदे हैं खाली, मन तो हमारा भी कर रहा है लेकिन हमारी झिझक हमें नहीं जाने दे रही।
हम्म।
तो मन सबका करता है ओवर एक्सप्रेसिव होने का, हार्दिक के जैसा बनने का, लेकिन वो बन नहीं पाते, तो फिर वो कहीं ना कहीं चीज़ें निकलती हैं। तो मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि you know कि कोई सही है या गलत है, सबका भाई अपना अपना सोचना है, नज़रिया है देखने का चीज़ों को, कोई किसी तरीके से देखता है, कोई किसी तरीके से देखता है, लेकिन yes Hardik as a person बहुत अच्छा इंसान है यार, बिल्कुल एक एक कहते हैं ना कि darling kind of a guy है कि बिल्कुल आ, ईजी, आराम से आपकी बातें समझेगा, आपके साथ बैठ के बात करेगा। और सेम चीज़ है कि अगर आप कहीं बैठे हो तो माहौल को वो हेल्दी बना के रखता है। अब आगे तो दुनिया क्या सोचती है उससे फ़र्क नहीं पड़ता यार।
As a leader?
As a leader, yes, as a leader, as a leader देखो हमेशा चीज़ें तो आप अच्छी कर ही सकते हो विद टाइम, है ना। लेकिन हार्दिक के साथ जो सबसे बड़ी क्वालिटी है ना उसकी, वो पंप अच्छा करता है प्लेयर्स, क्योंकि वो खुद अपने आप को पंप करता है, वो बोल के ना, उसकी आदत है कि मुझे अपने आप को भी ऑन टोज रखना है। जब वो अपने आप को ऑन टोज रखता है ना तो उसे देख के भी इंसान इंस्पायर होता है कि यार जब ये कर रहा है ना, जब हमें मालूम है कि यार उसके उसके भी इश्यूज़ कम नहीं रहे हैं, बैक सर्जरी हुई, चार चीज़ें हुई, उसके बाद भी आ, कैसे कैसे करके बेचारा बैक खुलवाता था, बैक फिर अटक गई, क्रैम्प आ गया, कुछ हो गया, बैक फिर फंस गई, फिर खुलवा रहा है। लेकिन लोगों को क्या लगता है कि ये सब चीज़ें ऐसे थोड़ी होती हैं, ऐसे थोड़ी हो जाएगा। मैं कह रहा हूँ उस कंडीशंस में जाके देखो यार, बंदे मतलब कोई भी यार, हार्दिक की जगह कोई भी हो, जब वो सिचुएशन आती है ना बैक फंसने वाली, क्योंकि मेरी सर्जरी हुई पड़ी है, मुझे मालूम है, तो आप मूव नहीं कर पाते कई बार, लेकिन वो सिचुएशन में फील्डिंग भी कर रहा है, वो कोशिश करता है कि वो दो ओवर भी डाल दे। तो बीइंग अ लीडर कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उसको जो पंप पंप करने वाली क्वालिटी है अपने प्लेयर्स को, वो बहुत अच्छी है। But at the same time जितना ज़्यादा और करेगा उतना ज़्यादा और निखर के आएगा।
ऑक्शन से पहले अब होती है वो क्या कहते हो बटरफ्लाई जो आती है ऑक्शन से, हाँ, अभी अभी भी है।
हाँ हाँ हमेशा, हम्म हम्म हम्म, हमेशा। नहीं अभी तो ये बता तो रहा हूँ, तीन चार साल ऐसे निकले ना कि वो बटरफ्लाई बंद नहीं हुई।
हाँ।
हाँ।
<laughs> तो वो रहती है, ठीक है, वो रहनी चाहिए यार, वो बच्चापन थोड़ी ख़त्म होना चाहिए। हाँ रहना चाहिए वो।
और अब जो आपके दूसरे कैप्टन हैं शुभमन गिल, उन्होंने भी चार्ज टेक ओवर किया और फिर उतना अच्छा सीजन भी नहीं गया GT के लिए। एंड शुभमन गिल को सब देखते भी वैसे हैं कि भाई इंडिया को भी फ्यूचर में यही लीड करेगा, प्रिंस ऑफ इंडियन क्रिकेट, अब नेक्स्ट बंदा यही होने वाला है। उनको भी आपने अब क्लोज एंड पर्सनल देखा है, सो उनको आप कैसे देखते हो?
गिल गिल भी बहुत सुलझा हुआ इंसान है, बहुत अच्छा लड़का है। और ये क्या बेकार की बात कर रहा हूँ, मतलब हाँ ठीक है, is a good guy, young है, डायनामिक है और अपने कॉन्सेप्ट को लेकर ना क्लियर है कि मुझे ये चीज़ चाहिए।
हम्म।
तो जो मीटिंग में बात भी करता था ना कि यार ये चीज़ करनी है बस, इसके अलावा हम दूसरी चीज़ को सोचेंगे नहीं, तो वो भी अच्छी चीज़ है कि आप अपने प्लेयर्स को क्लैरिटी दे रहे हो कि यार एक एक टीम गेम में आपने क्लैरिटी दे दी हर इंसान को कि आपका ये काम है, ये काम है, ये काम है, तो उसके बाद आप उन्हें बस गेम में जाके ना एक पुश करना होता है आपको। एक जाके अगर उसने दो छक्के खा लिया, चार छक्के खा लिए, जैसे दिल्ली वाले गेम में मैं तिहत्तर चौहत्तर रन मैंने खाए, ठीक है, उसके बाद भी वो मेरे पास आके सेम ही चीज़ कर रहा था, कोई बात नहीं, ये वाला प्लान है ये फॉलो करना है, ये वाला प्लान है ये फॉलो करना है, मुझ भाई आपके पास कोई प्लान है अपना तो वो फॉलो कर लो। होता है, रन तो लगेंगे आपको, ये तो गिवन है कि पिच भी यार कुछ भी यार भाई, ये तो गिवन ही है।
तो पिच ही ऐसी बन गई है अब तो कि कुछ कर ही नहीं सकते।
बीइंग अ बॉलर तो रन खाओगे, कोई दूसरा बंदा तो रन खाएगा नहीं, आपको ही आगे भाग के बॉल फेंकनी है तो बॉलर ही रन खाएगा, बॉलर ही आउट करेगा। उसमें अगर आपका कप्तान भी गर्दन उस तरफ कर लेना तो आप तिहत्तर की जगह ना एक सौ तिहत्तर वाला कॉन्फिडेंस हो जाता है आपका कि यार अब तो मर ही गए यार, अब क्या फ़ायदा, अब तो ये भी नहीं देख रहा, अब तो ये भी नहीं देख रहा। तो उस टाइम पे होता है कि फिर हफ्ता लगेगा निकलने के लिए। आईपीएल में इतना टाइम नहीं है यार, दो दिन बाद तो गेम है।
तो वो क्या करता है कि वो उसी टाइम पे ना वो सारी चीज़ें क्लियर कर देता है। अगर आपको रन भी खाएँ तो कोई बात नहीं, it's okay, होता है यार, शिट हैपेंस। आपके एक एक आध दिन तो ख़राब जाएगा, दो दिन ख़राब जाएंगे, तीन दिन, कोई बात नहीं, आगे वापस से तो कप्तान को ग्यारह इकट्ठी करनी है। तो वो ये सब चीज़ें बहुत अच्छी करता
और आप ऐसे बॉलर कैसे निकल के आते हो, जैसे आपके साथ भी ये मैच हुआ ऐसा, और लास्ट ईयर यश दयाल के साथ भी ऐसा मैच हुआ, तो बॉलर कहाँ से कॉन्फिडेंस लेके आता है फिर?
है। मुझे जितना याद है, मैंने तो खुद बोला था, मैंने कहा भाई ये तो होना है, ये एक्सेप्ट कर ले, ये तो होगा, ये वापस से भी होगा, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि शायद पाँच की जगह चार लगेंगे, चार की जगह तीन लगेंगे। ऐसा तो नहीं बोल सकते कि तू इस अब लग गया अब नहीं। जैसे मैंने बोला कि दो में दस वापस से बन सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं बनेंगे, लेकिन दो में दस जब वापस से सिचुएशन आए तो I make sure कि मैं अपने प्लान्स को और क्लियर रखूं, जो मैंने बाद में बोला कि मेरे दिमाग में चार चीज़ें चल रही थी, तो वो पहले ही आ जाए। जैसे आ, हम लोग we are bound to make mistakes, right, we are humans, हम बने हुए हैं गलतियों से। लेकिन मैं क्या कोशिश करता हूँ कि जब मैंने एक गलती करी है तो अगर मैं वो सेम गलती करूँ, वो सेम गलती होगी, लेकिन वो जो बीच की ड्यूरेशन है ना, वो कितनी बड़ी करनी है वो मेरे हाथ में है। ऐसा नहीं कि मैं सेम गलती रिपीट नहीं करूँगा, लेकिन वो बीच की ड्यूरेशन बढ़ानी है मुझे, तो वो वाली कहानी है। तो यश को भी हमने सेम चीज़ बोला था कि ये वापस से होगा, लेकिन अब इसे कितनी देर तक तो दिमाग में रख सकता है, फ़ोन देखेगा, इंस्टाग्राम देखेगा, ऐसे हम तो एक्सप्लोर में जाके चार तीन बार अपनी फ़ोटो देख ले कि यश ने पाँच चक्के खाए हैं, वो चालीस बार तुझे वही दिखाता रहेगा। तो it's better कि उस टाइम पे फ़ोन से दूर रहो।
पर आपने इतने ड्रेसिंग रूम, चेन्नई का ड्रेसिंग रूम देखा है, पंजाब का देखा है, जीटी का देखा है, दिल्ली का देखा है, best dressing room GT, Best कोई दोस्त जीटी में?
GT, undoubtedly GT. सारे ही दोस्त हैं पता है जीटी में, क्यों सारे इन द सेंस कि हम मेजॉरिटी हरियाणा है, तो अगर देखें आर टी वहाँ है, जयंत वहाँ है, ठीक है, और मैं हूँ, और भी है यार हरियाणा वाले वहाँ पे।
हाँ।
हमने net bowler भी एक दो हरियाणा के बुला लिए थे, ठीक है, और फिर वीडियो एनालिस्ट हमारा था, ठीक है, तो काफ़ी सारे सात आठ लोग ऐसे थे
अच्छा।
हरियाणा टाइटंस
जो, हाँ, तो वो एक्चुअली एक टाइम पे यही बात चल रही थी, एक दो लोगों को और बुलाने की बात थी, तो आशु भाई यही कह रहे थे, कह रहे इसका नाम चेंज कर दो ना फिर हरियाणा टाइटंस ही कर दो, क्यों गुजरात रखा हुआ है इसका, कह रहे सारे तो हरियाणा दिल्ली वाले भरे हुए हैं, कोचिंग में दिल्ली, यहाँ प्लेइंग प्लेइंग में हरियाणा थी, तो माहौल बना रहता है। मेन चीज़ है कि वो इकोसिस्टम क्रिएट कैसे करा जाए, तो वो इकोसिस्टम क्रिएट बेसिकली जो उसका बेस है वो तो आशीष नेहरा ही है, लेकिन आ, लड़के किस तरीके से एक दूसरे को रखते हैं कि शोल्डर पे हाथ रख के चलना। एक टीम, देखो टीम को तो सभी फैमिली बोलते हैं, है ना, कि GT family, MI family, CSK family, सारी की सारी टीमें फैमिली बोलती हैं। लेकिन फैमिली का मैं दो साल से ही बात कर रहा था कि फैमिली का पता पता है कब चलता है कि आप एक दूसरे के साथ हो, क्राइसिस में पता चलता है। तो ये साल हमारा क्राइसिस का था कि हमने अच्छा नहीं किया, हम इंजरीज में थे, प्लेयर्स भी बाहर हो रहे थे, सारी चीज़ें थी, कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा था, है ना।
न्यू कैप्टन,
सीज़न से पहले ही चीज़ें शुरू हो गई थी। शमी ने भी मना कर दिया कि भाई मेरा सर्जरी है, मैं भी नहीं खेलूँगा। उस टाइम पे भी आप कैसे स्टिक करते हो एक दूसरे के साथ, उस टाइम पे भी आप वैसे ही रहते हो जैसे आप दो साल रहे हो, तो वो चीज़ें मैटर करती हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इस साल दो साल जो हमने बके करी हैं, इस साल उससे शायद चार गुना ज़्यादा करी हैं, ठीक है। अब वो बकों के चक्कर में यस हमारा इन्वायरमेंट ख़राब नहीं हुआ, वो सबसे ज़रूरी चीज़ है। लेकिन एट द सेम टाइम एक वो एक दायरा बनाया हुआ था कहीं ना कहीं कि भाई इसके चक्कर में क्रिकेट नहीं भूलनी है, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि इसकी वजह से हमारी परफॉर्मेंस नीचे करे। तो वो सारी चीज़ें जो ये स्टाफ है, जो मैनेजमेंट है, वो बहुत अच्छे से ध्यान रखती हैं इन सब चीज़ों का। इसी वजह से मेरे को लगता है कि अब तक का नो डाउट कि जीटी में मैंने सबसे ज़्यादा एंजॉय किया।
चलो लास्ट एक जीटी का क्वेश्चन, फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब इस साल तो मेगा ऑक्शन होना ही है, अगर आपको डिसाइड करने मिले तो आप जीटी के कौन से पांच प्लेयर को रिटेन करो?
हम्म। ओहो।
पांच प्लेयर ओवरसीज़ के लगा के
सब मिला के पांच, ऐसा हम सुन रहे हैं कि शायद पांच होंगे, तो आपको अगर डिसाइड करना है।
हाँ, पांच ही होने वाला शायद।
शुभमन गिल, मैं सिर्फ उनका नाम बताऊंगा जो पिछले इस साल खेले
हाँ हाँ वही वही जिस साल खेले,
हाँ,
हैं। शुभमन गिल हो गया पहले नंबर पे, देन राशिद हो गया, ठीक है, दो हो गए। फिर साई सुदर्शन हो गया, तीन। और मैं अगर मुझे चांस, अगर मतलब कि नहीं वो ठीक है, मैं बहुत प्रैक्टिकल हूँ इन चीज़ों में।
अपना भी नाम ले सकते हो आप।
मैं इस टाइम पे तीन साल खेलूँ वो मेरे लिए गनीमत है। <laughs> मैं अपने आप को रिटेन करके टीम के ऐसा थोड़ी कराऊंगा। <laughs>
डिनाइल में ही रहता भैया, बिल्कुल सच।
<laughs>
तो आ, साई, राशिद और दो बैट्समैन हो गए, तो मैं नूर को करूँगा चौथा, ठीक है, दो वर्सेस ये हो गए। अब पांचवा प्लेयर टोटली डिपेंड करता है कि फिटनेस के ऊपर कि कौन तीन साल और अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकता है जीटी को। उसमें आरटी भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि आरटी ने हमेशा जीटी के लिए अच्छा किया।
हमेशा मैच जिताए
तो मेरी तरफ से अगर देखूंगा तो पांचवा प्लेयर आरटी होगा।
नो डेविड मिलर।
हाँ, सेम सेम तीन साल।
ये मुझे तो ऑनेस्टली लगता है कि
He is thirty five.
या ही इज.
हाँ हाँ नहीं, और वैसे भी
जब अपने लिए बोल रहा हूँ तो उसके लिए नहीं बोलूँगा, वो थोड़ी
हाँ सही बात।
नहीं, वैसे हाँ, नहीं
भगवान का पोता है।
ट्रू ट्रू ट्रू।
मेरे को तो ऐसे भी लगता है कि राहुल तेवतिया ने जो मैच जिताया है ना, वो कोई भी नॉर्मल मैच नहीं जिताया है।
हाँ,
हाँ एग्जैक्ट।
जब इक्वेशन, हाँ जब इक्वेशन एकदम ही अनरियल हो, उनका क्या सीक्रेट है?
दो पे मा, बारह मार दिए थे।
उनके साथ तो आप कब से खेलते आ रहे हो?
हाँ, आरटी और मैं, हम जब सबसे पहली एकेडमी थी, जब आरटी इतना सा होता था और मैं भी इतना सा होता था, तब से हम लोग साथ में हैं। तो आरटी ना बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीवर है, बहुत मतलब कि आ, उसे मालूम है कि वो कर देगा। वो नीचे भी लगा हुआ है ना तो भी उसे पता है कर दे, वो नहीं हुआ अलग बात है। और यही माइंडसेट होना चाहिए किसी भी ऐसे बंदे का जिसको उस स्टेज में जाके खेलना है जहाँ पे चार ओवर में साठ रन चाहिए, चार ओवर में सत्तर रन चाहिए। अगर उसे वहाँ से ये बिलीव है कि मैं बना दूंगा तो आपकी टीम के लिए ना बहुत कमाल की चीज़ है। और सेम चीज़ बहुत सारे प्लेयर्स के साथ है ऐसी। मैं मैं यहाँ पे किसी को मैच नहीं कर रहा कि कौन कैसा है कौन कैसा नहीं है, लेकिन ये माइंडसेट है जो सबका सेम है। वो इक्वेशन क्या बैठती है वो अलग है। अब उसमें माही भाई हैं, बहुत सारे प्लेयर्स हैं, ठीक है, जो लास्ट में जाके डेविड मिलर भी है उस इक्वेशन में कि कर देगा, ठीक है। लेकिन आरटी भी सेम उसी इक्वेशन में है कि अगर आप आरटी गया है खेलने और सिनारियो ये बैठा हुआ है कि यार एक ओवर में बीस रन चाहिए, भाई हो सकता है, हम नाइन्टी परसेंट श्योर हैं कि आरटी कर देगा। तो वो हम तो सोच ही रहे हैं, लेकिन ये माइंडसेट उसका शुरू से है।
और अच्छी चीज़ ये है कि वो अपने आप को ना हमेशा एक एक ग्रेड आगे ना पुश करता है। जैसे अभी हम सब जैसे बोल रहे हैं, तो अगर तुम्हारा भी इक्वेशन पूछूंगा तुम बोलोगे यार आर टी ठीक है, टी ट्वेंटी है ना, best to best one day. Days तो नहीं यार, राहुल तेवतिया को डेज नहीं खिला सकते, लेकिन राहुल तेवतिया डेज का बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत अच्छा है। कमाल का लेग स्पिनर से बेचारे को बॉल डालने को नहीं मिल रही है अभी, बहुत कमाल का। वो तो उसने अपने करियर लेग स्पिनर से शुरू करी है बैटिंग, तो उसका मैं बोलूँगा कि सेवेंटी परसेंट बॉलिंग थी, थर्टी परसेंट बैटिंग थी। अब जब इक्वेशन ऐसी आई है, नो डाउट बैटिंग वो शुरू से अच्छी करता था, हरियाणा के लिए रन बनाए हैं, सबके लिए रन बनाए हैं, जहाँ पे भी खेलता है हर जगह रन बनाए हैं। तो वो अपने आप को ना उस चीज़ के लिए भी हमेशा पुश करता रहता है, जो मैं बोल रहा हूँ एक स्टेप आगे के लिए कि मुझे डेज़ खेलना है तो डेज़ में मुझे क्या काम करना है, दो घंटे बैटिंग करूँगा, तीन घंटे बैटिंग करूँगा, या टी ट्वेंटी खेलना है तो तीन घंटे मुझे टी ट्वेंटी की ही बैटिंग करनी है। तो उसका जो प्रिपरेशन वाला लेवल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग।
हाँ, मेरे दोस्त बताते हैं वो टेनिस बॉल के भी बहुत मैच खेलने आते हैं अपनी हिटिंग को प्रैक्टिस करने के लिए।
वो तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस में करता होगा, अब तो नहीं खेलता होगा टेनिस के मैच, लेकिन शुरू में हाँ हाँ, क्योंकि
हाँ हाँ हाँ, मतलब एक दो साल पहले तक आते थे कि भाई हिटिंग तो इससे ही तगड़ी होती है।
पर
आर्म स्विंग हो जाती है ना बढ़िया।
हाँ, अब यहाँ से लेट्स गो बैक जहाँ से आपने स्टार्ट किया, जब से हमें पहली बार ही आपका पता चला कि आप सी एस के के लिए खेलने वाले हो 2013 में, उन्होंने आपको फर्स्ट टाइम पिक किया। तो ऐसे जब आप फर्स्ट टाइम ऑक्शन में जा रहे थे, आपकी कोई फेवरेट टीम थी या जब आप एज एन आउटसाइडर देखते थे कि भाई मेरे
हाँ
भाई जब फर्स्ट टाइमर होता है ना तो बंदा कहता है बस आईपीएल खेल ले
खेलना था
हाँ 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 नहीं, बट आप चीयर कौन सी टीम को करते थे जब आप एज ए फैन देख?
कैसे भी करके मिल जाए आईपीएल। नहीं यार, अब सीएसके शुरू से आपकी फेवरेट रहती है। मुझे लगता है कि जो उस टाइम पे कप्तान होता है ना, आज अगर किसी बंदे से पूछोगे तो उनका हो सकता है कि महेंद्र सिंह धोनी की टीम फेवरेट ना हो, उनकी टीम एमआई हो, उनकी टीम आरसीबी हो, क्योंकि जो कप्तान उस टाइम पे इंडिया को रिप्रेजेंट करता है वो कहीं ना कहीं फेवरिज्म थोड़ा सा उसका ज़्यादा हो जाता है। जो तो मेरे लिए भी मैं उस टाइम पे सी एस के को पसंद करता था because of one guy कि हाँ भाई माही भाई हमारे कप्तान हैं, वर्ल्ड कप जीते हैं, ग्यारह में तो वर्ल्ड कप जीते थे, तेरह में मेरा नाम आया, और मैं ऑलमोस्ट दिल्ली साइन कर चुका था उस टाइम पे, बाहर होता था उस टाइम पे, ऑप्शन नहीं होती थी, ऑलमोस्ट दिल्ली साइन कर चुका था, पेपर्स सामने रखे थे और ऑलमोस्ट। फिर लास्ट टाइम पे पता चला कि सी एस के को इंडियन बॉलर चाहिए, तो उन्होंने मुझे ट्रायल के लिए बुलाया। मैं रोनित मोरे, रोनित मोरे कर्नाटका का एक फास्ट बॉलर है, खेला भी है सी एस के से अगर याद हो उसी टाइम पे, ईश्वर,
वो तो खेले हैं
हम्म, तो हम तीन बंदों को उन्होंने बुलाया था, और इम्तियाज़, इम्तियाज़ यूपी का अब कोच बना हुआ है, बॉलिंग कोच इम्तियाज़ अहमद, तो हम चार बंदों को उन्होंने बुलाया था। तो ये वहाँ पे उसी दिन उन्होंने ट्रायल ली और उसी दिन पेपर साइन करा दिए थे। अगर वो उस दिन पेपर साइन ना कराते तो मैं वापस आके दिल्ली के पेपर साइन कर देता।
तो आप चारों में से किसी दो के हुए थे कि एक?
ईश्वर और आप?
चारों को,
हाँ अच्छा चारों
चारों के परसेंट हो गए थे?
चारों ही साइन कर लिए थे।
अच्छा।
नहीं नहीं, उसमें आ, ये नहीं था, ईश्वर नहीं था, ईश्वर को बाद में लिया गया है। आ, ये था अंकित राजपूत, सॉरी
छः थे वो भी वाला।
ओ
ओ वो भी।
यूपी।
अंकित राजपूत, अंकित राजपूत सबसे पहली चॉइस थी जो साइन करी थी उस टाइम पे, और नो डाउट उसने ट्रायल में बहुत कमाल का बॉल डाला था, बहुत ही कमाल का, सबसे अच्छी यॉर्कर उसने मारी। और मेरे से पहले वो तीन गेम अंकित राजपूत सीएसके के लिए खेला है। फिर अंकित राजपूत जब हटा तो मैं खेला। तो अंकित, मैं और रोनी, ये तीन साइनिंग हुई थी उस दिन।
आपका तो पहला ही सीज़न भी बढ़िया एकदम,
हाँ, मेरा पहला सीज़न ठीक रहा, मैं तीन गेम नहीं खेला, उसके बाद मैंने पहले सीज़न शायद बीस विकेटें ली थी।
बीस विकेटें। हाँ
कितने पैसे मिले थे पहले सीजन के?
दस लाख,
हाँ, ये साइनिंग वाले ना आठ।
साइनिंग अमाउंट दस लाख होती थी सिर्फ।
हाँ बेस अमाउंट जो होता है दस लाख।
हाँ हाँ
उसके बाद चौदह में इसी अमाउंट में आपने खेला था और पर्पल कैप भी ली थी शायद।
हाँ चौदह सेम अमाउंट।
क्या स्पेशल था उस सीजन
नहीं, चौदह में ऑक्शन हो गई थी ना शायद, नहीं हुई थी?
आपको? तो
ये
अरे मुझे भी याद, मेरी भी याददाश्त बड़ी हल्की है यार।
हाँ शायद अगर तीन तीन साल की हो रही है तो हो गई होगी आठ से एट नाइन टेन।
नहीं नहीं, शुरू में ऑक्शन नहीं थी,
उस टाइम ऑक्शन हो गई थी, चौदह तक आ गई थी ऑक्शन,
आ गई थी ना। हाँ,
हाँ
आ गई थी।
तो चौदह में शायद ऑक्शन थी, तो चौदह में मैं थोड़ा बहुत पैसा मिल गया था।
ऑप्शन तो आ गई। अच्छा।
तो आपकी बैंक स्टेटमेंट है, एकदम से पैसा ऊपर आया होगा, आपको याद होगा।
हाँ तो वही कह रहा हूँ, थोड़ा
<laughs> चौदह में तो बड़ा है, चौदह में आईटीआर ज़्यादा भरी है <laughs> सीए से बताओ।
नहीं थोड़ा बहुत। हाँ आइडिया ठीक, अपनी औकात के हिसाब से तो ठीक ही भरी थी, बल्लभगढ़ में सबसे सबसे बड़ा था।
<laughs> बड़े ऐसे मैं सी एस के का यही जानना चाहता हूँ कि जो कंसिस्टेंसी एक सी एस के की चीज़ है कि स्टीफन फ्लेमिंग वहाँ है तो वहीं है, वो कहीं गए ही नहीं है। 2008 में वो आए एंड I think अब खुद ही जाएंगे तो जाएंगे, सी एस के तो नहीं हटा रही।
जब तक कोई चीज़ टूटी नहीं उसे जोड़ने का फ़ायदा क्या है? सिंपल सी इक्वेशन है। सी एस के ने हमेशा अच्छा किया है, जब सी एस के ने ख़राब किया ही नहीं तो स्टाफ चेंज क्यों करना है?
चौदह का सीजन के बारे में कुछ बताना, उस ड्रेसिंग रूम के बारे में। आपके पास पर्पल कैप भी थी, लेकिन सीएसके जीत नहीं पाई थी शायद, नहीं जीत पाई थी ना?
हम लोग फाइनल हारे हैं, नहीं नहीं हम लोग सेमीफाइनल हारे हैं,
पंजाब से आ रहे रायना भाई वाला, वो वही तो है एटी सेवन ट्वेंटी फाइव वाला। हाँ
वानखेड़े में हारे थे, सेमीफाइनल हारे थे हम लोग। और आधा टूर्नामेंट दुबई में था और आधा टूर्नामेंट यहाँ इंडिया में।
हाँ हाँ, इलेक्शन ईयर था।
हाँ इलेक्शन ईयर
चौदह का सीज़न अच्छा रहा। सी एस के में, सी एस के में क्या ना, सी एस के में बहुत ज़्यादा ये नहीं होता है कि you know कि अफरा तफरी मचानी है, कुछ करना है। सबको अपना अपना स्पेस दिया जाता है कि भाई तू अपने स्पेस में रह और अपने स्पेस में आके परफॉर्म कर, ये वाली कहानी। तो बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि यार तुझे ये करना है, तू तो अच्छा कर रहा है, वैसा कर रहा है, वो कर रहा है। हाँ, एक आध बाकी याद है मुझे, जैसे आ, मैं और मेरे हेड टू हेड शायद बद्री चल रहा था, आ, बद्री नहीं ये सुनील नारायण, तो एक दो बार ऐसा होता था कि हम साथ बैठ के मैच देख रहे हैं तो पर्पल कैप शिफ्ट हो गई नारायण पे, तो माही भाई बोल देते थे कि पंडा अब दोबारा शुरू हो जा, रात को ही बॉल डालनी शुरू कर दे, कैप उठा ले, तो ये सब चीज़ें चलती रहती थी। वैसे तो बड़ा चिल सा एनवायरनमेंट रहता है कि माही भाई के रूम में बैठ जाओ जाके, अपना बैठे हुए हैं सारे के सारे।
ये हमने बहुत सुना है, माही भाई के रूम में बैठ जाओ जाके, कि वो
हाँ। क्योंकि एक एक ठिया चाहिए होता है बेसिकली।
हाँ, मैच के बाद।
अब ठिया अगर कप्तान का रूम मिल जाए तो उससे अच्छी बात ही नहीं है। सब आप कौन बंदा नहीं चाहता कप्तान के बाजू में बैठा रहूँ, सब चाहते हैं भाई, प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ कि भाई कप्तान के बाद, और कप्तान भी कौन, महेंद्र सिंह धोनी, हर इंसान चाहता है कि उसके बाजू में बैठ रहा हूँ, उसे सुनना पसंद करना, you know.
नहीं ऑफ कोर्स।
तो हमें भी यही था कि भाई पहले तो इनिशियली तो बड़ा डर लगता था कि यार माही भाई के रूम में कैसे चले जाएंगे, कैसे चले जाएंगे। तो फिर किसी ने हिम्मत करके एक दिन रैना ने बोल दिया कि चल भाई चलते हैं, साथ में बैठते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चले गए एक दो दिन, फिर ऐसा लगा कि यार यहाँ तो खाने पीने का भी फ्री में मिल जाता है, ये भी ठीक है, तो चलो फिर वहीं अपना डीए बचाने के लिए वहाँ।
<laughs> ये ये कि दूसरी फ्रेंचाइजी में जो टीम रूम होता है वो बेसिकली होटल से लेना पड़ता है।
हाँ।
सीएसके का फिक्स है कि ये तो माही भाई का रूम है, वहीं पे बैठ जाएंगे, टीम रूम की जरूरत नहीं है।
अब अब माही भाई भी अपने रूम में कम थोड़ा सा हिसाब किताब हो गया होगा मुझे लगता है, क्योंकि माही भाई अब टीम रूम में भी ज़्यादा रहते हैं, प्ले स्टेशन ये सब टीम रूम में खेलते रहते हैं, उन्हें इन सब चीज़ों का बहुत शौक है।
वो आ गया है।
तो दो दो घंटे तीन तीन घंटे उधर ही बैठ, अकेले अकेले बैठ के खेलते रहेंगे।
पर जो आपने वीडियो डाली थी माही भाई के लिए, वो जो गा रहे हैं,
गाना गा रहे हैं जिसमें वो।
तो वो आ, हम लोग बैठे हुए थे और मैच के बाद था कलकत्ता, कलकत्ता का बात है वो। तो एक दो दोस्त हैं हमारे पंजाबी सिंगर जस्सी गिल वगैरह हैं, ये सब आए हुए थे। तो ऐसे ही ठीक ठाक रात हो गई थी, तो अंताक्षरी खेलने का प्लान बन गया कि अंताक्षरी खेलते हैं।
ग्रोन अप मैन यार, ग्रोन अप मैन।
हम्म, हाँ शुरू करो,
Just imagine M S Dhoni playing antakshari माँ से।
शुरू शुरू करो अंताक्षरी। तो अंताक्षरी तो खेलनी शुरू करी, लेकिन एक टाइम के बाद ना वो अपने अपने गानों में चेंज हो गया कि भाई ठीक है अपने अपने गाने किसे कौन से गाने पसंद है। तो पुराने गाने के शौकीन हैं ही सारे के सारे, हम भी ओल्ड स्कूल ही हैं सारे के सारे। तो ऐसी चीज़ें शुरू हुई। तो जब माहौल बनता है, माही भाई शौकीन हैं गाने के, उन्हें पसंद है गाने, किशोर कुमार के अच्छे,
उन्होंने क्या वीडियो बनाया अपना रिटायरमेंट वाला पूरा गाना लगा के।
तो उन्हें वो चीज़ फिर उन्होंने एक एक करके गा रहे थे। तो वो जब गा रहे थे तो मैंने रिकॉर्ड किया, मुझे नहीं पता था कि वो कहाँ यूज़ होगा। वो रिकॉर्ड उस दिन बहुत सारे लोगों के हुए थे, तो माही भाई भी, माही भाई का गाना यूज़ हो गया फॉर्चुनेटली। अभी दो तीनों का यूज़ होगा आने वाले टाइम में।
कौन कौन था उस रूम, वही कौन कौन था उस रूम में?
<laughs> नहीं थे तो बहुत सारे।
रायना नहीं, सुरेशा तो नहीं होंगे, नहीं।
नहीं रैना भाई नहीं थे, रैना भाई नहीं थे, मोंग था, मैं था, आ, मोनू था एक, हाँ बिहार से, झारखंड से खेलता लड़का, पास बोला, अब तो नहीं खेलता, रिटायर हो गया।
और
और भी थे चार पांच लोग और भी थे, और तो फैमिली थी हमारी, जैसे मेरी वाइफ थी, साक्षी थी, फैमिलीज थी वहाँ पे सारी की सारी। तो बस वहीं पे रिकॉर्ड किया, दो तीन गाने और हैं माही भाई के अभी उसी में, तो ये वाला बिल्कुल,
आप एल्बम निकाल सकते हो एक पूरी <laughs> भाई भाई के गानों की।
लेकिन उसमें एल्बम में एक्चुअली बीप आ जाएगा फिर।
अरे।
<laughs> वो आपने पूछा कि माही भाई मैं डाल दूं, क्योंकि वो तो थोड़ा रहते हैं कि नहीं डालना, ये नहीं करना।
पूछने जाता तो तीन बदले निकल जाते उनके यार। <laughs> माही भाई को कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन चीज़ों से, कोई फ़र्क नहीं।
घर गए हो आप उनके रांची वाले?
रांची नहीं गया मैं, दूसरे वाले रांची के घर गया हूँ, मतलब कि रांची में दो घर हैं, पुराने वाला जो घर था फार्म हाउस में नहीं गया हूँ मैं अभी, जो फार्म हाउस में रह रहे हैं वो,
ये मुझे नहीं पता। अच्छा अच्छा,
हाँ।
मैं इसमें गया हूँ जो पहले जहाँ रहते थे,
वहाँ कैसे जाना हुआ?
साथ में खेलते थे इसलिए। तो रांची में जब हम साथ में खेले हैं तो माही भाई के यहाँ डिनर था, रांची में चैंपियंस लीग होती थी तो रांची में मैच होते थे, आईपीएल के मैचेस रांची में होते थे, तो माही भाई घर से आते थे। तो जब भी रांची में मैच होता था, भले वो इंडियन टीम हो उस टाइम पे जब मैं इंडिया खेल रहा था, या फिर सीएसके की टीम हो, तो माही भाई के घर में डिनर होता था। पुराना घर तू क्वार्टर मत सोच,
मैं मैं तो वहीं चला गया हूँ, कौन सा घर है ये?
हाँ उसके हाँ।
रुक जाओ।
मूवी वाला घर नहीं है।
हाँ वो तो
पुराना घर क्वार्टर मत सोच, पुराना घर भी बहुत बड़ा घर है।
हाँ।
अच्छा
हाँ, तो जिससे शिफ्ट होके वो फार्म हाउस में आए।
फार्म हाउस में है।
अच्छा, तीन घर हो गए यानी मतलब, ठीक है।
<laughs> अरे कितने हो गए होंगे यार, वो तो एम एस धोनी है।
ये नहीं पता मुझे।
<laughs> जिन पे बाइक इतनी सारी है, घर तीन होंगे।
मैं तो यही पूछ रहा था वो बाइक का जो शोरूम लगा हुआ है वो क्या है, वो कितनी बाइक है, वो फार्म
वो फार्म हाउस में।
वो तो सब हमने वीडियो में ही देखा है, साक्षी ने दिखाया है, जो उनके खुद के फ़ोन में होते हैं वो सब देखे हैं।
हाँ।
वो शौकीन है, वो टू स्ट्रोक बाइक के बहुत शौकीन है।
मतलब उन पे तो अलग से ही एक पॉडकास्ट पूरा हो सकता है क्योंकि पता ही नहीं है कुछ उनके बारे में, वो खुद तो आगे बताते नहीं।
हम्म।
ठीक है ना यार।
हाँ
सच में फ़ोन यूज़ नहीं करते हैं, गेम्स गेम्स तो खेलते हैं।
नहीं, फ़ोन यूज़ करते हैं, ऐसा नहीं है फ़ोन यूज़ नहीं करते, लेकिन जैसे अब यहाँ फ़ोन रखा हुआ है, उन्हें ज़रूरत नहीं दिखेगी तो कब जब तक उठाएंगे नहीं।
उठाते नहीं भाई,
उन्हें जो गेम खेलना है वो आईपैड पे खेलते हैं, बड़ा स्क्रीन चाहिए उन्हें, छोटे स्क्रीन में पसंद नहीं है। तो अगर किसी को फ़ोन करना है, अगर किसी को व्हाट्सएप करना है तो फ़ोन ढूंढेंगे कहाँ है मेरा फ़ोन, नहीं तो ठीक है रखा हुआ है, that's good.
वो नोटिफिकेशन चेक नहीं करते बेसिकली क्या है ये।
हाँ वो नहीं करते, इंस्टाग्राम वो एक्सप्लोर नहीं करते, वो चेक नहीं करते क्या हो रहा है।
<laughs> उन
अब ये नहीं पता मुझे, क्या पता टाइम के साथ चीज़ें चेंज हुई हो।
तो आप हाँ चौदह तक आप यहाँ पे खेले, फिर उसके बाद आप गए पंजाब और उसके बाद सब्सिक्वेंटली फिर आप डीसी भी गए। अब ये दो फ्रेंचाइजी हैं, अच्छा खासा इनका फ़ैन बेस भी है, सब कुछ भी है, इनकी ट्रॉफी क्यों नहीं आ रही? आप तो दोनों से ही खेले हो
यार आ, मुझे लगता है कहीं ना कहीं अगर ट्रॉफी किसी भी टीम की नहीं आती है तो कलेक्टिव एफर्ट में थोड़े बहुत इश्यूज रहते हैं। नो डाउट कि आपकी डेस्टिनी तो बहुत बड़ा रोल अदा करती है उस चीज़ में कि जीतने और हारने में। हमने किंग्स इलेवन में भी बहुत कोशिश करी, हम मतलब प्लेयर्स तो कोशिश करते ही हैं, मैनेजमेंट भी कोशिश करती है कि कैसे भी करके टीम जीते ट्रॉफी या चार चीज़ें हों फेवर में, लेकिन आ, कभी स्टार साथ में आ ही नहीं पाए कि साला ऐसा कुछ हो कि हम लोग जीतें या कुछ करें। और आ, शायद मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा चेंजेस भी उसकी वजह हो सकती है कि आप you know कि बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस करते हैं, उसकी वजह से भी शायद वो कॉम्बिनेशन नहीं सेट हो पाता है। अब जो ये ऊपर जैसे कोचेज़ हैं या कुछ भी हैं, शायद वापस से हो सकता है कि उन लोगों को हमसे ज़्यादा अच्छा बताओ, चेंजेस करने के बाद भी शायद रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं आ सकते हैं। आप बार बार सेम अगर पैकेज खिला रहे हैं और उससे आपको रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, फिर तो आपको कहीं ना कहीं चेंज करना पड़ेगा। तो बिलीव फैक्टर या वो सेम फैक्टर कब तक रखना है कब तक नहीं रखना हो सकता है इन लोगों को ज़्यादा अच्छे से पता हो, लेकिन रिजल्ट्स के लिए मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं कंसिस्टेंसी होनी बहुत ज़रूरी है चीज़ों को लेके, तो उसमें थोड़ी सी फ्लक्चुएशन मुझे दिखती है। डीसी के डीसी को भी रिजल्ट तब मिलने शुरू हुए जब वो कंसिस्टेंट हुए, जो मैंने देखा, जब वो कोच के साथ कंसिस्टेंट हुए, ठीक है, जब वो प्लेयर्स के साथ कंसिस्टेंट हुए, सेम बैच को खिलाना शुरू किया, तब डीसी भी रनर्स अप हुई है पॉन्टिंग के उसमें, और क्रिकेट भी अच्छा खेले हैं। तो कंसिस्टेंसी का रोल बहुत ज़्यादा है। और ये एक ट्रैक चला भी आ रहा है, अगर तुम देखोगे हिस्ट्री चली भी आ रही है सारी आईपीएल फ्रेंचाइजीज की, कि जो सबसे कम चेंजेस करते हैं। नो डाउट कि आप चेंजेस नहीं कर रहे हैं तो अपने प्लेयर को कॉन्फिडेंस दे रहे हैं, और इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस कि आप कितने अच्छे कॉन्फिडेंस से जा रहे हो, बट स्टिल सारी चीज़ें रिजल्ट पे आके रुक जाती हैं। हो सकता है वो भी दे दे आपको, लेकिन एटी परसेंट वैसे मिलते हैं रिजल्ट।
2014 2015 वर्ल्ड कप भी आपने खेला है, वो एक ऐसा रन है कि इंडिया अनबीटन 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 जाती थी और फाइनल में आके हार्ट ब्रेक या सेमीफाइनल में आके हार्ट ब्रेक हो रहा था। उस टाइम टीम का क्या माहौल है कि जीत
पहले। और इससे
नहीं यार, वो बड़ा बड़ा गंदा माहौल होता है सच में, बड़ा गंदा माहौल।
ऑस्ट्रेलिया।
क्या बोल रहा था?
हाँ मैं वो पहले एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का डिस्कस करते हैं क्योंकि उसमें भी इंडिया हारी नहीं और डोमिनेटिंग मैच जीते हैं सारे।
हाँ
हम बड़ा अच्छा खेले 2014 में खेला बांग्लादेश में, वो भी ऐसा था कि यार बिल्कुल बहुत ही अच्छा चल रहा था सारी चीज़ें, और फाइनल अचानक से हम अच्छा नहीं कर पाए फाइनल, और फाइनल हम लोग हार गए। तो चिल नो डाउट जयवर्धने और संगकारा ने कमाल की बैटिंग करी सारी चीज़ें, और उन्होंने बॉलिंग भी, मलिंगा ने बॉल बहुत अच्छा डाला उस टाइम पे। तो रही एनवायरनमेंट की बात, तो यार वो ना ऐसा हो जाता है कि मन नहीं करता खाना वाना खाने का ना। वो है चीज़ जो मुझे लगता है कि लाइफ में अगर कोई हार है तो साली वो हार होती है।
But how is Virat Kohli that time 2015 में, because he was rising rising rising, और विराट कोहली को तब I think Pakistan के अगेंस्ट सौ भी बहुत अच्छा आया था वर्ल्ड कप में।
हम्म।
पहले मैच में था याद।
हाँ, पहले पंद्रह फेब को ही हुआ था हाँ।
एडिलेड।
नहीं, विराट एज ए प्लेयर तो यार देखो नो डाउट कि आ, मुझे लगता है कि भाई आज के टाइम में तो कोई बीट नहीं कर सकता, ठीक है, आ, हमारे सबके सामने ही है। और as a person as a person भी वो टाइम के साथ ऐसा ग्रो कर गया है कि you know कि ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो अभी तो देख के बहुत अच्छा लगता है।
बट उस टाइम विराट कोहली ऐसे ही थे।
विराट कोहली हाँ ग्राउंड में तो सेम ही है वो, ग्राउंड में सेम ही है। बाहर मुझे लगता है कि चेंज हो गया है, कि सारी चीज़ें हो गई अब तो ऑब्वियसली टाइम के साथ चीज़ें चेंज होती हैं, आपके परिवार बढ़ रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन ग्राउंड में तो आ, अभी भी वो सेम पैशनेट है जैसे पंद्रह में था, एग्जैक्टली सेम। और मैं बोलूँ कि अगर मुझे याद है कि यूनिवर्सिटी के भी अगर हम लोग एन सी के हम लोग गेम खेल रहे हैं और अगेंस्ट यूनिवर्सिटी भी खेल रहे हैं, तो उस टाइम पे भी वो वैसा ही था। नेगेटिव बॉल डालनी शुरू करी थी उन लोगों ने, और हम लोग अगेंस्ट पता नहीं कौन से जोन के अगेंस्ट मैच खेल रहे थे, और इसने सिंगल हैंडेडली दो सौ बनाया था। तो आ, बहुत कमाल की बैटिंग करी थी। वो नेगेटिव बॉल डालनी शुरू करी उन्होंने, और इसने वहीं से अटैकिंग खेलना शुरू किया कि तुम जितना नेगेटिव, हाँ हाँ बाउंस स्पिनर्स वाला, कि भाई इसे से वो रन नहीं बनाने देने हैं।
नेगेटिव मतलब ऐसे राउंड द विकेट आके बाउंसर डाल रहा है। अच्छा स्पिनर हाँ।
लेकिन वो मुझे याद है कि इसने बहुत कमाल की बैटिंग करी थी। वो जितना नेगेटिव डाल रहे थे स्टेप आउट करके उतना ही कमाल का, मतलब इधर छक्का उधर छक्का हर जगह चल रहा था उसका बढ़िया। तो वो एटीट्यूड उसका अब तक ऐसा ही है।
उस इंडियन टीम में ड्रेसिंग रूम में प्लेलिस्ट क्या होती थी, गाने को हम चला रहा था विराट।
यही चलाता था यार, इसे ही पंजाबी पसंद है, या शिखी भाई होते थे हम उस टाइम पे, शिखी भाई और ये दोनों होते थे जो बेसिकली मान साहब हो गए उनके गाने, या फिर पुरानी पंजाबी, हाँ
गुरदास मान इन्हें के बहुत सारे मान और सिंगर भी आ गए।
हम्म। <laughs> नहीं, गुरदास मान।
तो और भी पुरानी पुरानी बोलियां जो होती हैं वो सब, तो इन्हें बड़ा शौक है इन सब चीज़ों का। तो मज़ा भी आता था सबको पता, हमें तो समझ जाते हैं हम लोग तो क्या चल रहा है क्या नहीं, तो मज़ा आता था।
और पंद्रह के बाद चलो उससे पहले आपका जो Odi डेब्यू है, मैं आपसे एक स्टैट चेक करता हूँ, उसमें आप बने मैन ऑफ द मैच. तो आपको पता है आपसे पहले एक और कौन प्लेयर है इंडिया का?
हाँ पता है मुझे।
अच्छा क्या आपने पढ़ा यार।
हाँ ऑब्वियसली
कौन
<laughs>
ये तो पता है, मैं
है, कौन है?
संदीप पाटिल। अच्छा।
मैं थोड़ी हूँ महेंद्र माही भाई की जो फ़ोन नहीं चेक करता, मैं तो फ़ोन में पड़ा रहता हूँ, तो मुझे तो
<laughs> क्या
हाँ,
पता है।
नया रिकॉर्ड बना मेरा।
नहीं नहीं ऐसे नहीं, वो तो सामने आ जाता है यार, ये आर्टिकल तो आप पढ़ते ही हो कहीं ना कहीं, तो उसमें पता चल गया था। या जैसे उस टाइम पे यही होते थे, कोई आपका इंटरव्यू ले रहा है तो उसी ने बता दिया, जैसे अभी तूने पूछा तो उसने बता दिया, उस टाइम नहीं पता था, उसके बाद पता चल गया कि संदीप पाटिल। फिर तो ये क्वेश्चंस भी बन गए हैं अभी बहुत सारे कि कौन कौन है कौन कौन नहीं है, पांच बंदे बताओ, कुछ ऐसे करो, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, तो पता चल गया था। अब तीसरा नहीं पता मुझे कौन है।
दो ही है शायद अभी तक।
कोई नहीं होगा।
नहीं नहीं अब ऐसे तो बहुत सारे हो गए डेब्यू में।
नहीं, इंडिया से Odi डेब्यू पे।
हाँ हाँ के एल भी है शायद, मेरे को लग रहा है, और भी हैं, तू खोल के देखेगा बहुत सारे बन गए।
हाँ अब सवाल है पाँच का तो फिर पाँच बन ही गए होंगे।
Maybe
हाँ पाँच से छः हैं प्लेयर अभी।
but over this span of career toughest batter to bowl to, choose three.
यार ए भी बहुत डिफिकल्ट था, और सैंडी से जब बात करेगा, सैंडी से पूछियो कि जब किंग्स के लिए साथ में खेल रहे थे तो सैंडी और मैं कई बार हंसते थे। अगर हम लोग इधर सैंडी बॉल डाल रहा हूँ, मैं मिड ऑफ खड़ा हूँ ना, तो सैंडी एक बार भागते भागते हंसने लगा, तो बॉल नहीं डाली, वापस आया। मैंने कहा क्यों हंस रहा है, क्या हो गया? मैं समझ तो गया था कि क्या हुआ है। कह रहा है यार देख, मैंने मोहित भाई ये फील्डिंग ली है मैंने, इसे भी पता है मैं क्या बॉल डालने वाला हूँ और मुझे भी पता है कहाँ मारेगा, फिर भी मैं वही बॉल डालूंगा इसे। <laughs>
ऐसा क्यों हो रहा था यार?
हाँ, तो मतलब कई बार ऐसा लगता था कि यार हमें मालूम है यार ये हमसे ये बॉल डलवा रहा है, ठीक है, और हम वो बॉल डाल रहे हैं।
ये एबी डिविलियर्स की बात कर रहा हूँ।
ये ए बी की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ,
तो आ, इस वे में कि जो 360 के हिसाब से उस टाइम का A B, no doubt Virat हमेशा से एक ऐसा प्लेयर रहा है कि उसे तो आप क्रिकेटिंग शॉट्स उसके पास हैं, वो क्रिकेटिंग शॉट्स में आपको कहीं भी आ, कहीं भी छक्के मार सकता है आराम से अगर वो अपने जोन में है। तो विराट हो गया। फिर अभी के टाइम पे मुझे लगता है कि सूर्या को बॉल डालना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि सूर्या भी एक ऐसा प्लेयर है कि आ, अगर आप स्लोअर भी डाल रहे हो, आपको लगता है विकेट स्लो है और आप पेस नहीं दोगे, तो वो उन पे भी अपनी पावर से सौ सौ मीटर के छक्के मार सकता है।
और आपको सबसे फेवरेट आपका बॉलर कौन है जिसका आप ऐसे न्यू बॉल या डेथ में स्पेल शेयर करना पसंद करते हो?
आ, मैं शेयर करना नहीं, मतलब शेयर करना जैसे शेयर तो किसी के जो भी हो
नहीं, ऐसे कई बार ऐसा होता है ना, जैसे अभी सिराज ने बोला कि भाई उधर से बुमराह भाई इतना प्रेशर बना देते हैं कि अपने विकेट ने।
नहीं, ऐसे तो यार देख शमी के साथ मैं हमेशा मैं बोलूँगा कि शमी एक उस तरीके का बॉलर है ना कि आपका हमेशा दूसरे एंड से प्रेशर रिलीज़ करके रखता है। मतलब हमें सबको मालूम है क्या क्वालिटी है उसकी बॉलिंग की यार, उसने कितना इंडिया को इंडिया के लिए किया है या फिर फ्रेंचाइजी क्रिकेट में कितना कुछ किया है, सबको मालूम है। जब मैं गुजरात के लिए खेल रहा था तो नो डाउट कि जब वो डाल रहा होता था तो मेरे ऊपर कहीं ना कहीं ये रहता था कि यार तू थोड़ा सा हल्का ले सकता है हाथ, क्योंकि दस ओवर के बाद अगर मैं आ रहा हूँ तो शमी ऑलरेडी दो आउट कर चुका है नए बॉल से, ठीक है, या वो तीन ओवर डाल चुका है, दो ओवर डाला है, और मुझे अभी मालूम है कि मेरे साथ शमी के दो ओवर और बचे हुए हैं, तो अगर मैं दो ओवर ख़राब भी डालता हूँ तो शमी उसे कवर कर देगा। तो यस, अगर पार्टनरशिप में बोलोगे तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि शमी के साथ बहुत मज़ा आया बॉल डालने में। हमने इंटरनेशनल में भी डाला साथ में, तो वो भी एक इमेज बनी रहती है कि हाँ कैसे लेके चलनी है चीज़ें आगे।
मुझे ये पूछना है कि आईपीएल के तीन आपके मैच जो आपको याद है कि यार ये तो ये मैच गए हैं मेरे, जो मतलब एज अ फैन ही याद रह जाते हैं हमें, तो एज अ प्लेयर तो याद रह जाते होंगे कि तीन फेवरेट मैच की क्या मैच गए हैं,
एक मैच है जो मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भूल सकता, वो राजस्थान में हुआ था, ठीक है, और तुम्हें भी याद होगा बहुत अच्छे से,
बताओ।
Rajasthan versus
Rajasthan versus CSK दो हज़ार नाइन दो हज़ार उन्नीस का मैच था, ठीक है, हाँ।
अरे वो क्यों, वो तो हमें भी याद है।
तो वो मैच मुझे लगता है कि यस वो है, तीन पूछेगा मैं कह रहा हूँ तीस के मुकाबले का है, ठीक है।
<laughs> उस टाइम आप डग आउट में आप आप
हम डग आउट में थे, हम लोग चिल्ला रहे थे मत जाओ मत जाओ मत जाओ, ठीक है, लेकिन उन्होंने पीछे मुड़ के देखा भी नहीं यार, वो ऐसे गए हैं ना, जब लगा कि भाई हाँ शेर घुस गया अंदर।
हाँ
अब
नहीं, जिनको जिनको नहीं पता आप डिटेल में भी बता दो किसकी बात हो रही है।
नहीं पता ही है अब सबको पता अब तो।
माही भाई की बात है, वो तो सबको ही मालूम है 2019।
हाँ नहीं, उन्होंने पहले बोला कि मैं जा रहा हूँ, मैं मोहित में जा, ऐसा कुछ हुआ।
हाँ, लेकिन हम लोग बैठे हुए थे बाहर, वो आके गुस्सा ही तो थे ही, आउट होके आए थे तुरंत अभी, है ना, तो गुस्से में तो थे ही थोड़े बहुत, और सिचुएशन ऐसी बन गई थी कि उन्हें आउट नहीं होना था वहाँ पे, क्योंकि जनरली वो छोड़ के नहीं आते हैं ऐसा मैच।
हाँ हाँ हाँ
तो आए बैठे और अचानक से सीन हुआ और उन्होंने पूछा इसने नो बॉल दी थी ना?
हाँ। <laughs> किससे पूछा?
हम लोग वहाँ बैठे हुए थे दो तीन लोग, हमने कहा पहले तो हमें बोला अब बोले ना बोले ये नहीं समझ में आ रहा है। हमने कहा हाँ पाजी इसने हाथ उठाया था अंपायर ने यार, ठीक है भाई। और उसके बाद नहीं रुके,
अंदर गए और फिर जब बाहर आए
सीधा नहीं बाहर आके सबसे पहले मेरे को पंडित इधर आ, लैपटॉप लेके आ मुझे दिखा। <laughs> मैंने कहा भाई <laughs> मैंने पहले उन्हें बोला जो हमारे वो थे वीडियो एनालिस्ट कि भाई माही भाई को बॉल दिखानी है, तो उसने दिखाई, फिर माही बोला नो बॉल तो है यार ये। और सबसे उन्होंने ये कह रहे थे कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप उससे मैच जीते हैं हारे उससे वो चीज़ नहीं है, लेकिन आप किसी और के प्रेशर में आके अपना डिसीजन चेंज नहीं कर सकते हैं। तो वो सिर्फ ये बोल रहे थे। अब वो क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो अनफॉर्चुनेट था, वो जनरली नहीं होना चाहिए, आ, आ, लेकिन ठीक है हो गया तो मज़ा तो आया देखने में।
अब अब if you ask माही भाई ना वो कहेंगे कि यार रह नहीं देता, नहीं जाता।
माही भाई हमेशा ना बड़े इन चीज़ों में वो कहते हैं हीट ऑफ द मोमेंट में हो गया यार, अब क्या कर सकते हैं, नहीं होना चाहिए, वो खुद बोलते हैं नहीं होना चाहिए। हाँ, हीट ऑफ द मोमेंट में हो गया हो गया।
बट ऐसे तो उनको नहीं आता होगा ना गुस्सा इन जनरल।
नहीं गुस्सा उस्सा आता है भाई, बहुत गालियाँ खाई हैं, हाँ बहुत गालियाँ खाई हैं हम लोगों ने यार।
आता है, मैंने तो सुना बहुत गुस्सा आता है उन्हें। हाँ
लेकिन वो कहते हैं ग्राउंड की चीज़ ग्राउंड में छोड़ के आता हूँ, बाहर आके समझाएंगे तुझे, गुस्सा नहीं करेंगे, लेकिन गुस्सा सिर्फ ग्राउंड में करेंगे। मैंने बहुत गालियाँ खाई हैं यार।
हाँ, ये तो मैंने सुना कि he is aggressive.
Being a fast bowler, being a fast bowler दिमाग भी थोड़ा उस टाइम पे कम रहता है ना ग्राउंड में, फिर ये तो पीछे क्या चल रहा है ज़्यादा देखना है, ग्राउंड के अंदर कम देखना है, तो वो उस चक्कर में गालियाँ बहुत खाई हैं। वो पीछे से हाथ हिला रहे होते थे, हमारा मुंह पीछे है कि पीछे क्या हो रहा है, पीछे किसी ने आवाज़ लगा दिया है, अभी तो दिल्ली वाले किसी ने एक बार आवाज़ लगाई नहीं कि पीछे हाँ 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 नहीं हो, वो वाली चीज़ है।
अरे
अब ये गालियां खाने वाला कोटा I think अब दीपक चहर के पास है।
दीपक चहर में यही बोलने वाला था।
अब दीपक चहर खाता है।
दीपक चार बहुत बहुत गालियाँ खाई हैं दीपक चार ने। दीपक चार का भी एक किस्सा है।
हाँ।
बिल्कुल।
<laughs> नाइनटीन में जब हम लोग थे तो करण मैं बाहर बैठे हुए हम लोग, दीपक खेल रहा था, पसीने आ रहे थे, चेन्नई में बहुत गर्मी थी, नकल बॉल डाला इसने तो सर के ऊपर से निकल गया सीधा। तो माही भाई ने बोला कि नकल बॉल मत डालियो, या उससे पहले इसने एक नकल बाउंसर फेंका, वो सीधा फुल टॉस चला गया और कुछ हुआ नहीं उस पर, चौका छक्का लग गया होगा, कुछ हो गया होगा। तो माही भाई ने बोला कि नकल मत फेंकियो अब। कह रहा ठीक है माही भाई नहीं फेंकूंगा। <laughs> एक दो बॉलें डाली इसने, उसके बाद फिर नकल फेंकी सीधी सर के ऊपर से। <laughs> माही भाई आए ऐसे कंधे पे हाथ रख के इसके, माही भाई ने दो तीन चीज़ें बोली और फिर माही भाई चले गए। अब हम तो बाहर थे, हम नहीं खेल रहे थे मैच, तो हम लोग मैच खत्म हो गया, आए हमारे पास और पता क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ, क्या हो गया, कह रहा पता है माही भाई ने क्या बोला था, पहले हम नहीं पूछ रहे माही भाई ने क्या बोला था, कह रहा पता क्या बोला था माही भाई ने, मैंने कहा बता, कह रहा माही भाई ने बोला दो तीन अच्छी अच्छी चीज़ें और उसके बाद कहता कि बेवकूफ़ मैं नहीं हूँ, और बेवकूफ़ तू नहीं है, बेवकूफ़ मैं हूँ।
ये वो टिपिकल पापा वाला ना कि नहीं नहीं हमारी ही गलती है हमने।
तो वो भी बड़ा एक कमाल का किस्सा है। तो दीपक अभी है, दीपक लाइन में रहेगा, लेकिन वो आ, प्यार भी बहुत करते हैं।
हाँ हाँ उनसे ही प्यार करते हैं ना जिनको डांट सकते हैं, ये तो है।
हाँ ऑफ कोर्स दिखता है।
पर 2019 का जो फाइनल है वो भी आप तो बड़े इंटरेस्टिंग फाइनल फाइनल में रहे हो।
हाँ 2019 का भी बड़ा इंटरेस्टिंग
2019 का फाइनल भी
ये मलिंगा वाला ना?
फाइनल था यार। हाँ हाँ उसमें भी मैंने माही भाई को बहुत गुस्सा देखा। हाँ क्योंकि आ, निकल गया था यार ऑलमोस्ट।
निकल गया था मैच वो।
और जिस तरीके से निकला था ना, मैंने शायद इतनी गट्सी इनिंग किसी की नहीं देखी। शेन वॉटसन का पैड फटके, पैड के अंदर वो होती है वुड की पट्टी, लकड़ी जो होती है, लकड़ी से पैड बनता है ना, तो उसका वो लकड़ी यहाँ से अंदर घुस गया।
डाइव मार के।
हाँ जब उसने डाई मारी तो उसका यहाँ से लेके यहाँ तक इतना बड़ा कटा हुआ था और वो उसी कटे में खेल रहा था। तो वो मेरे लिए मुझे लगता है कि बहुत ही गट्सी इनिंग थी और उसने वन साइड ही कर दिया था almost game. No doubt Malinga ने बहुत ही कमाल का ओवर डाल के और ईशान का वो रन आउट जो माही भाई रन आउट हुए, तो वो सब चीज़ों ने कहीं ना कहीं हमें थोड़ा नीचे लगा दिया। और फिर लास्ट बॉल पे उसके लिए भी गट्स चाहिए कि मलिंगा ने जो लास्ट बॉल स्लोअर फेंका, जनरली कोई एक्सपेक्ट नहीं करता है स्लोअर फेंकना लास्ट बॉल कि भाई मैं यॉर्कर मान के निकालूंगा। दो रन चाहिए थे, एक रन चाहिए थे, कुछ ऐसा ही था।
दो रन चाहिए थे, एक भी नहीं बना था, एलबी हो
हम्म वो
एक से हारे हम लोग, हाँ
गया था।
एल बी डब्ल्यू कर दिया।
एक से हारे हम लोग। तो वो मैच भी याद है मुझे, काफ़ी इंटरेस्टिंग था वो मैच। ऐसे तो याद दिलाएगा तो मुझे याद रहेंगे।
शार्दुल को पकड़ा फिर गुद्दी से, <laughs> साढ़े एक रन था।
बेवकूफ़ तू नहीं मैं हूँ।
शार्दुल को बोला
नहीं नहीं ऐसा किसी को कुछ बोलने बोलने वाला हिसाब किताब कौन चाहता है यार ऐसे सब चीज़ें। लेकिन
नहीं वो हाँ मतलब मलिंगा का भी पीक हो गया था उस टाइम, वो आईपीएल की है तो मैंने कर दिया।
और मलिंगा को कैसे मार लो यार वो तो है भी।
हाँ मेरे ख्याल से लास्ट ही था उसका भी वो, उसके बाद खेला है
एज बॉलिंग कोच आ गए तो उसके बाद I think नहीं आया था।
नहीं हाँ शायद हाँ जब ऑक्शन हुए अगले तो फिर उससे वो नहीं है शायद।
हाँ
और एक एक और बॉलर है ड्वेन ब्रावो। भाई वो भी इतना मतलब जब लिए तो पच्चीस पच्चीस अट्ठाईस अट्ठाईस विकेटें लिए उनकी स्लोअर वन कोई क्यों नहीं पकड़ पाता है?
यार। उसकी लेंथ बहुत अच्छी है स्लोअर की और उसका छूटता बहुत अच्छा है। जैसे हर्षल का छूटता है ना, ये लोग यहाँ से स्लोअर छोड़ते हैं, हम लोग कटर ऐसे घुमाते हैं, ये लोग यहाँ से छोड़ते हैं स्लोअर। तो आर्म स्पीड स्लो नहीं होती और ये बॉल डिप होती है रोटेशंस की वजह से, मे बी नेगेटिव रोटेशंस की वजह से, लेकिन वो डिप होता है उनका बॉल बहुत अच्छा। तो शायद इसीलिए वो जब डिप होता है तो पढ़ नहीं पाते बहुत सारे लोग, और वो आगे से डिप होता है तो वो सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है। लेकिन स्टिल वो डालना कहाँ है वो बहुत ज़रूरी है। ब्रावो बाहर भी डालता है, ब्रावो विकेटों पे भी डालता है, सेम हर्षल भी दोनों जगह डालता है। तो इसीलिए हर्षल का भी तुम देखो कि सक्सेसफुल क्यों है टी ट्वेंटी में, इसीलिए तो वो सारा डिप वाला बॉल आना बहुत ज़रूरी
हर्षल से आपका बॉन्ड कैसा दोनों? हर्षल मैंने सुना बहुत ही ऐसे, वो भी one of the educated cricketers की उनकी तो मैंने इंग्लिश सुनी, मैंने कहा अरे हाँ।
हाँ उनसे उनसे मैंने उनसे बात की है तो वो मुझे सब पाँच दस मिनट में समझा गए लाइफ का कि भाई क्या करना है।
<laughs>
<laughs>
है।
हाँ वो भी
नहीं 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 वो अच्छा, हाँ पढ़ा लिखा बंदा है।
हम्म,
है ना, उनका एक्सेंट भी।
हर्षल हर्षल जयंत हमारे ग्रुप में दो तीन पढ़े लिखे लड़के।
हम्म। नहीं आप खुद अभी मैं बोलना चाहूँगा कि मतलब बहुत ही आप मुझे वो दिख रहा है कि अगर आप ब्रॉडकास्ट पे आओगे ना और जैसे आप चीज़ें समझा रहे हो हमें ऐसे ही बंदे चाहिए। <laughs> नहीं सच में यार मुझे बहुत ये मेरे लिए सिर्फ ऐसा मैं स्टोरीज तो मुझे पता चली चली फ़न के लिए बट जैसे आपने गेम को भी जैसे रीड किया है और इन जनरल लाइफ के बारे में भी जो आपने फंडे दिए हैं मुझे बहुत मज़ा आया सुन के।
हाँ
हाँ तो ठीक है फिर तो बढ़िया है।
हरियाणा की जो टीम है ये वाली आ, ये जो अभी जीती भी है राजस्थान से, विजय हजारे पे जीती है है ना, वो टीम भी बड़ा ड्रीम रन है।
विजय हजारे, हाँ
मैं देख रहा था कि
हाँ, हाँ, पूरा टूर्नामेंट डोमिनेट करके खेले हैं, पूरा टूर्नामेंट डोमिनेट। और हमारी टीम हमेशा वाइट बॉल का बहुत अच्छा रहा है, हमेशा। हमने इंडिविजुअली दूसरी फ्रेंचाइज के जाके लिए, दूसरी फ्रेंचाइजीज के लिए जाके अच्छा किया है, कभी भी टीम के लिए अच्छा नहीं कर पा रहे थे। इस साल एज ए यूनिट हमने बहुत अच्छा खेला और हम पूरा टूर्नामेंट डोमिनेट करके जीते हैं। हम शायद एक भी एक भी मैच नहीं हारे हैं।
एक भी मैच नहीं आ रहा शायद। फाइनल आपका राजस्थान के साथ था।
राजस्थान के साथ था, यस।
हाँ, और हाँ उस पर दीपक हुड्डा ने अच्छी इनिंग्स खेली थी उससे पहले
मैं मैं इंजर्ड था ना, मैं खेल रहा था ना चहल खेल रहा था।
सेमीफाइनल जीता है दोनों।
चहल चले गए थे वो काउंटी खेलने।
हाँ हाँ, और ना जयंत खेल रहा था, ठीक है। तो हर्षल, अशोक अशोक मनेरिया टीम में आ गया था उस हरियाणा के लिए, कैप्टन कर रहा था। हर्षल, अशोक, राहुल, हिमांशु, लड़के पुराने ही हैं सारे के सारे, लेकिन लड़कों ने बहुत कमाल की क्रिकेट खेली यार, मज़ा आ गया देख के। बहुत ऐसा भी हुआ कि यार हम क्यों नहीं है वहाँ पे, क्योंकि हमारा भी मतलब मैं दिल से ये चाहता था कि एक तो हरियाणा के लिए ट्रॉफी हो, तो हाँ वो आ गई। वो जब आई जब मेरे को हम इंजर्ड थे।
<laughs> हरियाणा का ड्रेसिंग रूम कैसा है? राहुल तेवतिया, आप, जयंत यादव, वो किसके रूम में बैठते हो आप लोग फिर?
ओ बहुत मज़ा आता है हरियाणा के ड्रेसिंग रूम में, बहुत मज़ा आता है। हरियाणा वाले हम मूवीज़ तो चलती रहती हैं, लेकिन हरियाणा वाले कैसे रहते हैं, एक दूसरे की टांग तो कभी रुकेगी नहीं है, वो चलती रहती है, चौबीस घंटे ऑन है कि आँख खुली नहीं, आप सुबह आँख खुले, अगर जैसे दो बिस्तर होते हैं, हम जब लाली में रहते हैं तो एक अगर हमारी आँख, एक बंदे की आँख खुली और दूसरा बंदा सो भी रहा है ना, तो भी उसे पहले गुड मॉर्निंग ठीक से ही करनी।
मूवीज, क्या मूवीज देख रहे हो आप लोग? <laughs> ये तो है।
तो वो वाला जो एक कहते हैं हौसल फन या उस तरह, वो ऑन रहता है पूरी टीम में, पूरे दिन वो चलता रहता है ग्राउंड के अंदर। यार तो दीपक हुड्डा की बात कर रहा है, दीपक हुड्डा से पूछियो, दीपक हुड्डा बेसिकली हरियाणा से है,
हाँ।
हम्म।
तो उसे हरियाणवी आती है, गुड़गांव में रहता है वो। तो हम हरियाणा से प्रैक्टिस गेम खेल रहे थे, वो मेरे पास आया, कह रहा यार भैया यार अपनी टीम में ले लो यार, बड़ा कितना अच्छा लग रहा है, सब हरियाणवी में बात कर रहे हैं, बड़ा मजा आ रहा है, कितनी बके कर रहे हो तुम लोग यार, यहाँ तो कोई करता ही नहीं यार। तो ये वाला एनवायरनमेंट है जो टीम को ना साथ रखता है, जीतना हारना वापस से दूसरी चीज़ है, साथ रहना बहुत ज़रूरी है, वो सबसे ज़रूरी, क्योंकि यार इतना टाइम क्रिकेट खेलते हैं हम लोग, इतना टाइम घर में नहीं बिताते जितना टाइम साथ में बिताते हैं। अगर उसमें भी एक दूसरे को काटना शुरू कर देंगे ना तो फिर ज़िंदगी थोड़ी सी भारी हो जाती है भाई। तो इसलिए बहुत, मुझे तो बहुत मज़ा आता है हरियाणा ड्रेसिंग रूम। मैं नहीं भी खेलता हूँ तो सर को फ़ोन कर देता हूँ, सर आ जाऊँ क्या, थोड़ा बहुत ऐसे बैठ जाएंगे यार, मतलब कि टीम के साथ ट्रैवल कर लूँ, कुछ कर लूँ, वो वाली चीज़, तो मज़ा आता है।
<laughs> ऑफ सीजन आप क्रिकेट फॉलो करते हो? देख रहे हो अभी टेस्ट मैच चल रहा है आज,
हाँ मैं आ, मैं देखता रहता हूँ, मतलब ऐसा नहीं कह रहा कि फुल फ्लेज की पूरे दिन देख रहा हूँ, लेकिन हाँ मैं ये रहता हूँ कि सोने, अगर मैंने नहीं देखा आज पूरे दिन तो सोने से पहले मुझे हाईलाइट देखनी है। हाँ
तो लग रहा है अब इंडिया ने क्यों डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि बांग्लादेश ने थोड़ा रन मार दिए ऊपर से।
अरे पाँच सौ रन है मेरे भाई,
हाँ है तो है, बांग्लादेश की भी I think दो विकेटें उड़ी हैं। देखूंगा स्कोर क्या हुआ है।
अरे पचास पे नौ लॉस तो दो आउट हो गए, सौ बना दिए होंगे।
हाँ।
हाँ डेढ़ सौ बना दिए, चार विकेटें भी गिर गई वैसे आप
हाँ
अरे खत्म हाँ।
तो आप।
वो पाँच सौ रन और कितने पे डिक्लेयर किया, सात सौ पे।
हाँ ये भी है। नहीं ये तो क्या था शुभमन गिल की दो सौ आती, तो मैंने भी कहा कि हाँ यार दो सौ करा देते।
इंसान की इच्छाएं कभी खत्म थोड़ी होती
हाँ ये तो है। ठीक है, ऑन this note
हाँ मेरे तो सवाल खत्म।
हाँ but thank you so much Mohit भैया। आप गुड़गांव से नोएडा आना भी बहुत बड़ी बात है। एक तो Purple cap शायद ईजी है, पर गुड़गांव
ढाई घंटे I think.
भाई, ये तो बात फैक्ट है यार। मैं तो इसे इसे पता है, इसके मैसेज आते मैंने कहा यार
हाँ, वही मैं बता रहा हूँ, पर्पल कैप ईजी है गाइस, गुड़गांव से नोएडा अगर आने की कोशिश कर रहे हो वो मुश्किल है।
भाई ढाई घंटे लग गए यार।